हेलो स्टूडेंट्स, मैं Navratan Jangid, team chemistry, team CLC। स्वागत है आपका CLC के DCM Test Series के सॉल्यूशन में। उम्मीद है आपका पेपर बहुत ही अच्छा गया होगा। यूं ही डटे रहो, आपकी जी तोड़ मेहनत बहुत जल्द आपको एक सुखद परिणाम की ओर ले जाएगी। किसी ने क्या खूब कहा है कि शुरुआत तो सभी अच्छी करते हैं, मसला तो आखिर तक डटे रहने का है। और मुझे पूर्ण विश्वास है कि मेरे सीएलसीएन डटे हुए भी हैं और मजबूती के साथ में एक बहुत अच्छा परिणाम भी प्राप्त करेंगे। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ अपन पेपर के सॉल्यूशन की ओर आगे बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपका inorganic chemistry periodic table, hydrogen और एस ब्लॉक चैप्टर जो है वो इसके अंदर अपन ने इंक्लूड किए थे। और अपन स्टार्ट करते हैं सॉल्यूशन के अंदर। अगर आपका आ, कोई क्वेश्चन गलत हुआ है तो मैं आपको राय दूंगा कि आप उसी पर्टिकुलर क्वेश्चन पर आप जो है अपनी डाउट को क्लियर करें और आगे बढ़ें। जो भी क्वेश्चन गलत होता है तो स्टूडेंट्स आपको इसको बहुत पॉजिटिव तरीके से लेना चाहिए कि अगर कोई क्वेश्चन गलत हुआ है तो जरूर उससे कुछ सीखने को आपको मिलेगा और NEET में इसका अपने को बहुत ही फायदा मिलने वाला है। तो स्टूडेंट्स अपन बात करने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की। निम्न में से किसने प्रस्तावित किया था कि तत्वों के रासायनिक और भौतिक गुण उनके परमाणु भार के आवर्त फलन होते हैं? तो students, who was proposed that chemical and physical properties of an element is periodic function of their atomic weight। तो स्टूडेंट्स आपने पढ़ा होगा कि जितने भी क्लासिफिकेशन uh, अपन जब पीरियोडिक टेबल का स्टार्ट करते हैं, डेवलपमेंट ऑफ पीरियोडिक टेबल पढ़ते हैं, तो अपन स्टार्टिंग में लेवोसियर क्लासिफिकेशन पढ़ते हैं, प्राउट हाइपोथेसिस पढ़ते हैं, डोबरेनर ट्रायड रूल पढ़ते हैं, ठीक है ना। इसी क्रम के अंदर जब अपन मेंडलीव की पीरियोडिक टेबल पढ़ते हैं तो 1869 के अंदर मेंडलीव के साथ में लोथर मेयर, इन दोनों साइंटिस्ट का क्लासिफिकेशन आया था। और खास बात यह थी कि दोनों का जो क्लासिफिकेशन था उसके अंदर जो पीरियोडिक लॉ जो था उसको क्या बोला था कि physical and chemical properties are the periodic periodic function of atomic mass, है ना। दोनों का कंक्लूजन सेम था, पीरियोडिक लॉ सेम था। लेकिन स्टूडेंट अपन जानते हैं कि लोथर मेयर का जो कर्व था वो एक कर्व के रूप में था और मेंडलीव का जो रिप्रेजेंटेशन था वो एक टेबुलर फॉर्म में था जो ज्यादा कन्वीनियंट था। तो स्टूडेंट ये जो पीरियोडिक फंक्शन एटॉमिक वेट के टर्म्स में होता है, ये दोनों ही एक प्रकार से साइंटिस्ट का कंक्लूजन था। तो इसमें आंसर कौन सा होगा स्टूडेंट? इसमें आंसर होगा अपना कौन सा? थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, eka aluminium and eka silicon are known as. Student Mendeleev की पीरियोडिक टेबल में कुछ एलिमेंट ऐसे थे जिनकी डिस्कवरी बाद में हुई थी, लेकिन उनके बारे में प्रेडिक्शन पहले ही दे दिया था। और स्टूडेंट वो एलिमेंट कौन कौन से थे? एक तो ये था, ठीक है ना, ये एलिमेंट स्टूडेंट इनकी डिस्कवरी हुई थी बाद में। तो इनके लिए जो खाली स्पेस छोड़ा था स्टूडेंट्स, इनके लिए जो नाम रखा था वो क्या क्या था? यहाँ पर था स्टूडेंट जर्मेनियम, गैलियम है, इसके ठीक ऊपर नाम क्या था अपन कह सकते हैं एल्यूमिनियम था, तो एक का एल्यूमिनियम इसके लिए जगह का नाम दिया था, ठीक है। और स्केडियम के ठीक ऊपर जो है वो स्टूडेंट थर्ड ऐसे लिया था उन्होंने, एक का बोरोन, एका बोरोन। और जर्मेनियम के ठीक ऊपर स्टूडेंट सिलिकॉन आता है तो इसका नाम क्या रखा था? एका सिलिकॉन। तो अपना आंसर कौन सा जाएगा स्टूडेंट? सेकंड। नेक्स्ट अपन क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं student, question number third, electronic configuration of pnictogen. तो स्टूडेंट अपन जानते हैं निकोजन एलिमेंट जो होते हैं वो ग्रुप नंबर 15 के होते हैं। तो स्टूडेंट ग्रुप नंबर 15 जो है जिसको अपन फिफ्थ ए बी अपन लिख सकते हैं, और ये ग्रुप नंबर ही इसका वैलेंस इलेक्ट्रॉन होता है जिसको अपन एन एस और एन पी के अंदर डिवाइड करेंगे। तो जनरल कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है? N S two N P three. तो आंसर कौन सा होगा स्टूडेंट? फर्स्ट। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं अपन, question number 4, an element of atomic number 39 belong to. तो स्टूडेंट अपन जानते हैं कि 39 एलिमेंट जो है वो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आप लिख सकते हो। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अगर आप 39 का लिखना चाहते हो, ठीक है ना, तो इसके ठीक पहले इनर्ट गैस कौन सा आएगा स्टूडेंट? क्रिप्टॉन। 36 फोर्थ का लास्ट है, तो ये कौन से का होगा? फिफ्थ का होगा। तो फिफ्थ के अंदर इलेक्ट्रॉन एंटर करता है five S four D five P इन सबसेल्स के अंदर। तो यहाँ पर 36 के बाद में दो इलेक्ट्रॉन अपन यहाँ पर भरेंगे, ठीक है ना, और उसके बाद में स्टूडेंट अपने पास 36 और 38, 39 एक इलेक्ट्रॉन इसमें भरना पड़ेगा। तो last electron enters in D subshell, तो element belong to D block. Answer will be third. Next question student, question number 5 की ओर चलते हैं अपन, ठीक है ना। इस क्वेश्चन के अंदर स्टूडेंट क्या पूछा है? Which set represent isoelectronic species. जैसा कि अपन जानते हैं स्टूडेंट आइसो इलेक्ट्रॉनिक का मतलब हो गया नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो है वो क्या होने चाहिए? सेम, ठीक है ना। अब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन सेम की बात आ गई तो स्टूडेंट अपन जानते हैं बेरिलियम के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन? 2, एल्यूमिनियम के अंदर कितने हैं? 10 इलेक्ट्रॉन, और Cl माइनस के अंदर कितने हैं? 18 इलेक्ट्रॉन। तो आप कह सकते हो इसमें इलेक्ट्रॉन सेम नहीं है तो आइसो इलेक्ट्रॉनिक का अपना आंसर नहीं होगा। तो आंसर जाएगा अपना student N minus three F minus O, क्योंकि नाइट्रोजन के अंदर एटॉमिक नंबर कितना? 7, लेकिन 3 इलेक्ट्रॉन इसने ले रखे हैं तो कितने इलेक्ट्रॉन हो गए? 10 इलेक्ट्रॉन, ठीक है। F माइनस इसका एटॉमिक नंबर 9, एक इलेक्ट्रॉन इसने गेन कर रखा है तो यहाँ पर भी कितना इलेक्ट्रॉन है? 10 इलेक्ट्रॉन। सोडियम, सोडियम के अंदर अपन जानते हैं एटॉमिक नंबर 11, लेकिन एक इलेक्ट्रॉन का इसके पास डेफिशिएंसी है तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स आर 10, तो answer will be 4। Next question की ओर अपन स्टूडेंट आगे बढ़ते हैं, question number 6। Question number 6 की अपन बात करें तो अपने को स्टूडेंट इस क्वेश्चन के अंदर आयोनिक रेडियाई पूछा है, ठीक है ना, काफी सिंपल सा और जनरली ये पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। तो अपने पास नाइट्राइड, ऑक्साइड और फ्लोराइड है। तो स्टूडेंट अपन जानते हैं कि नाइट्राइड, ऑक्साइड और फ्लोराइड, ठीक है, अगर अपन इन स्पीसीज पर गौर करें तो सबके पास यहाँ पर 10 इलेक्ट्रॉन है और 10 इलेक्ट्रॉन होने का मतलब ये आइसो इलेक्ट्रॉनिक हो गए। और स्टूडेंट आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज के लिए अपन कह सकते हैं कि Z इफेक्टिव डिपेंड करता है स्टूडेंट Z और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पर। इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर क्या है? सेम, तो आप ये कह सकते हो Z बढ़ेगा तो Z इफेक्टिव बढ़ेगा, और स्टूडेंट अगर Z इफेक्टिव बढ़ेगा ठीक है ना, तो साइज जो है वो एक प्रकार से घटेगी, क्योंकि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो आप ये कह सकते हो जिसका जेड ज्यादा उसका जेड इफेक्टिव ज्यादा, तो उसकी साइज क्या होगी, कम। तो स्टूडेंट लगातार इस साइड में जेड बढ़ रहा है तो साइज यहाँ पर घटेगी, तो इन है ना डिक्रीजिंग ऑर्डर के अंदर अपना आंसर कौन सा होगा स्टूडेंट, थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन चलते हैं student, question number seven. Which of the following element, which of the following element has largest ionic radii in aqueous medium. तो अपन जानते हैं स्टूडेंट जो हाइड्रेटेड साइज जो है, हाइड्रेटेड साइज जो है वो स्टूडेंट डिपेंड करती है हाइड्रेशन पर, ठीक है ना, और हाइड्रेशन डिपेंड करता है स्टूडेंट चार्ज और, ठीक है ना, साइज पर। तो इसका मतलब अपने को पूछा है largest ionic radii in aqueous medium, मतलब हाइड्रेटेड साइज सबसे ज्यादा किसकी होगी, जिसका हाइड्रेशन ज्यादा होगा, जिसकी साइज कम होगी। तो स्टूडेंट इसमें सबसे कम साइज वाला कौन होगा, ठीक है ना, तो अपने को कैटायन के अंदर अपने को लेना पड़ेगा, भले ही एनायंस में एफ माइनस सबसे छोटा है, बट यहाँ पर लिथियम और मैग्नीशियम में सोचना पड़ेगा स्टूडेंट। तो मैग्नीशियम प्लस टू जो है ना, इसमें चार्ज ज्यादा है, साइज ऑलमोस्ट सेम होती है, बट फिर भी अपन और बात करें इसके अंदर तो इसका चार्ज जो है वो डोमिनेट करेगा, और चार्ज के कारण इसकी हाइड्रेशन एनर्जी क्या होगी ज्यादा, और इसकी साइज ऑफ हाइड्रेटेड आयन भी क्या होगा, size of hydrated hydrated size भी इसकी क्या होगी ज्यादा। आंसर कौन सा होगा, फोर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर अपना है eight, the correct order of first ionization potential. तो स्टूडेंट इसके अंदर जो स्टार्टिंग के अपने को फर्स्ट और थर्ड, ठीक है ना, ये जो ग्रुप है इसका अपन लिख लेते हैं ऑर्डर। अपन जानते हैं बोरॉन, एल्यूमिनियम, गैलियम, इंडियम और थैलियम। स्टूडेंट अपन जानते हैं कि यहाँ पर साइज मैटर करती है, यहाँ पर ट्रांजिशन कॉन्ट्रेक्शन लगता है, ठीक है ना, यहाँ पर कौन सा कॉन्ट्रेक्शन, ट्रांजिशन। यहाँ पर फिर से साइज मैटर करती है और यहाँ पर कौन सा कॉन्ट्रेक्शन, लेंथेनाइड कॉन्ट्रेक्शन। तो अपन जानते हैं स्टूडेंट ये कॉन्ट्रेक्शन जितने भी अपन पढ़ते हैं वो बेसिकली एक तरीके से जेड इफेक्टिव बढ़ने के कारण ऐसा होता है, ठीक है ना। तो आप ये कह सकते हो यहाँ पर आईपी जो बढ़ेगा, ठीक है ना, और यहाँ पर आईपी भी बढ़ेगा। और स्टूडेंट आईपी जो है वो इनकी अगर अपन बात करें तो यहाँ पर आईपी घटना चाहिए, तो अपन आईपी का ऑर्डर इसके लिए, इस ग्रुप के लिए याद भी रख सकते हो आप स्टूडेंट, ये ऑर्डर होता है, ठीक है ना। तो इस बेस पर अपन कह सकते हैं कि अपने पास ये वाला ऑर्डर जो है वो करेक्ट है, ठीक है, क्योंकि इसके अंदर एलिमेंट ये वाले दे रखे हैं और उसके बाद एल्यूमिनियम और इंडियम। तो आप ये कह सकते हो आईपी, फर्स्ट आईपी का ऑर्डर आपसे पूछा है तो ये अपना आंसर कौन सा होगा, करेक्ट थर्ड। और बाकी ऑप्शन भी आप चेक कर सकते हो। आप जानते हो नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, सल्फर और फॉस्फोरस, इसमें अपन जानते हैं स्टूडेंट फॉस्फोरस, सल्फर, क्लोरीन यहाँ पर स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन है और इसके कारण आईपी जो है वो नेबर एलिमेंट से क्या होता है, ज्यादा। तो फॉस्फोरस का सल्फर से कम दे रखा है, इसलिए स्टूडेंट ये गलत है, ये गलत आपको समझ में आ ही रहा है, है ना। और बेरिलियम का बोरोन से ज्यादा ठीक है, बट नाइट्रोजन का कार्बन से आईपी कम दे रखा है, तो इसके कारण ये ऑप्शन भी अपना क्या होगा, गलत। तो आंसर कौन सा होगा स्टूडेंट अपना इसमें करेक्ट, थर्ड वाला, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन आगे बढ़ते हैं। Question number nine, nine number student question जो है, the successive ionization energy value for an element X are given below. आपको आईपी के सक्सेसिव वैल्यूज आपको दे रखी है, और जैसा कि अपने स्टूडेंट्स जानते हैं कि आईपी सक्सेसिव अगर आपको आईपी दे रखे हों, IP one, IP two, IP three, IP four, अगर सक्सेसिव आईपी दे रखे होते हैं तो स्टूडेंट ये ऑलवेज इंक्रीजिंग ऑर्डर में होते हैं, और सडन ग्रोथ तब होगी आईपी के अंदर जब इलेक्ट्रॉन कहां से निकलता है, स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन से। अगर कहीं पर सडन ग्रोथ आपको दिख रही है, इसका मतलब इलेक्ट्रॉन जो है वो स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन से निकल रहा है, मतलब इनर सेल से इलेक्ट्रॉन निकल रहा है, मतलब वैलेंस इलेक्ट्रॉन जो है वहां पर कंप्लीट हो गए। तो स्टूडेंट अपन जानते हैं ये आईपी वन है, ये आईपी टू है, और ये आईपी अपना कौन सा है, थ्री, ठीक है ना। तो सक्सेसिव आईपी की बात करें तो अपने पास स्टूडेंट चार सौ दस है, और अगले में अपने पास आठ सौ बीस है, और आईपी थ्री का मान अपने को स्टूडेंट दे रखा है चौबीस सौ, और उसके बाद दे रखा है अपने को तीन हजार के आस। तो आप ये कह सकते हो यहाँ पर सडन ग्रोथ है, इसका मतलब वैलेंस इलेक्ट्रॉन स्टूडेंट कितने होंगे, <coughs> दो, ठीक है ना, क्योंकि पहला इलेक्ट्रॉन दूसरा इलेक्ट्रॉन निकला और तीसरा इलेक्ट्रॉन निकलेगा तो आईपी तो थर्ड जो है वो आईपी वन और टू से ज्यादा होगा, बट यहाँ पर काफी ज्यादा होने का मतलब है इलेक्ट्रॉन जो है वो कहाँ से निकल रहा है, स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन से निकल रहा है। तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन यहाँ पर कितने होंगे स्टूडेंट, दो। तो आंसर कौन सा होगा इसके अंदर student, second. Question number ten की ओर अपन आगे बढ़ते हैं। स्टूडेंट ये वाला क्वेश्चन और इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं अक्सर। तो इस क्वेश्चन के अंदर क्या बोला है, the process requiring the absorption of energy is, ठीक है ना। तो कौन सी प्रोसेस ऐसी है जिसमें एनर्जी का एब्जॉर्प्शन होगा। तो सबसे पहले तो स्टूडेंट देखो F जो है वो इलेक्ट्रॉन ले रहा है और इलेक्ट्रॉन लेकर क्या बना रहा है स्टूडेंट, F माइनस, ठीक है। और इसी प्रकार से सेकंड ऑप्शन के अंदर हाइड्रोजन इलेक्ट्रॉन ले रहा है और H माइनस बना रहा है स्टूडेंट्स। थर्ड के अंदर नाइट्रोजन इलेक्ट्रॉन ले रहा है और क्या बना रहा है, N माइनस. और फोर्थ ऑप्शन के अंदर ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन ले रहा है तो स्टूडेंट्स यहाँ पर बन रहा है O माइनस। इन सब के अंदर जो एनर्जी है वो डेल्टा एच इजी वन कही जा सकती है, जो कि जनरली नेगेटिव होगी। जनरली क्या होती है ये, नेगेटिव। लेकिन स्टूडेंट सेकंड पीरियड की अपन बात करें तो नाइट्रोजन बेरिलियम और, है ना, नाइट्रोजन बेरिलियम और आर्गन के लिए डेल्टा एच इजी वन का मान क्या होता है स्टूडेंट्स, पॉजिटिव, ठीक है ना। इसका मतलब इसमें एनर्जी एब्जॉर्ब होगी। अब अपन आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर इलेवन की ओर।
इलेवन नंबर क्वेश्चन जो है student, in halogen which of the following increase from iodine to fluorine, ठीक है ना, आयोडीन से लेकर फ्लोरीन की ओर अपन जाना है। तो स्टूडेंट अपन जानते हैं फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन, ठीक है ना, आपको इस डायरेक्शन के अंदर आपको जाना है, ठीक है। तो अपन इसके मॉलिक्यूलर फॉर्म ले लेते हैं स्टूडेंट्स। अपन जानते हैं कि आयोडीन से फ्लोरीन की ओर जाने पर बॉन्ड लेंथ तो घटेगी, है ना, लेकिन पूछा क्या है कि इसमें बढ़ता क्या है, तो बॉन्ड लेंथ तो घटेगी, है ना, ये ऑप्शन तो नहीं होगा। और आप जानते हो स्टूडेंट यहाँ पर इलेक्ट्रॉन एफिनिटी नीचे जाने पर आप जानते हो साइज बढ़ती है और साइज बढ़ने के कारण इलेक्ट्रॉन एफिनिटी जो है वो घटेगी, ठीक है ना। तो आप कह सकते हो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी साइज के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा। तो यहाँ पर आप कह सकते हो वैसे एग्जैक्ट ऑर्डर तो ये होता है, ठीक है ना। तो आयोडीन से अगर अपन फ्लोरीन की ओर आते हैं तो ये बात भी अपनी सही नहीं होगी। एटॉमिक रेडियाई की बात करें अपन तो इस साइड में जाने पर, फ्लोरीन की साइड में जाने पर एटॉमिक रेडियाई डिक्रीज होती है, ना कि ऑक्सीकारक क्षमता के बारे में बोला है। तो जानते हैं अपन स्टूडेंट फ्लोरीन जो है अपना स्ट्रॉन्गेस्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के रूप में अपन जानते हैं और आयोडीन एक रिड्यूसिंग एजेंट है, तो इस साइड में जाने पर ऑक्सीडाइजिंग पावर जो है वो बढ़ेगा। तो आंसर स्टूडेंट कौन सा होगा अपना, फोर। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की बात करते हैं स्टूडेंट। ये एक बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। The correct order of regarding electronegativity of hybrid orbitals of carbon in ethane, ethene और इथाइन। अपन जानते हैं स्टूडेंट सी टू एच सिक्स की बात करें, सी टू एच फोर की बात करें और सी टू एच टू की अगर अपन बात करें तो स्टूडेंट यहाँ पर कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन कौन सा होगा, एस पी, ठीक है। यहाँ पर स्टूडेंट कार्बन का जो हाइब्रिडाइजेशन होगा वो कौन सा होगा, एस पी टू, ठीक है। और यहाँ पर एथेन के अंदर अगर अपन बात करें तो एस पी थ्री, तो यहाँ पर एस पी थ्री है, यहाँ पर एस पी टू है और यहाँ पर कौन सा है, एस पी। तो अपन जानते हैं स्टूडेंट एस परसेंटेज करेक्टर बढ़ने पर ई एन बढ़ेगी, तो कौन से कार्बन की ई एन सबसे ज्यादा होगी, इथाइन के अंदर। तो अपना आंसर होगा एथेन, एथिन, इथाइन। आंसर कौन सा होगा, फर्स्ट वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। थर्टीन वाला जो क्वेश्चन है इसके अंदर अपने को क्या इंफॉर्मेशन दी है, दो एलिमेंट है जिनके अपने को कॉन्फ़िगरेशन दिए हैं। एक तो अपने को दिया है देखो ए, ए जो एलिमेंट है इसका कॉन्फ़िगरेशन दिया है अपने को one S two, two S two, two P six और थ्री एस टू। तो स्टूडेंट अगर आप इसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन देखोगे तो कितना है, दो। तो ए जो है वो किस टाइप का कैटायन बनाएगा, ए प्लस टू टाइप का। अगर अपन बी की बात करें स्टूडेंट तो बी जो है उसका कॉन्फ़िगरेशन दे रखा है one S two, two S two, two P five, one S two, two S two, two P five, तो अपन जानते हैं स्टूडेंट ऑक्टेट गेन करने के लिए इसकी वैलेंसी अपने को निकालनी पड़ेगी, valence 8 minus valence electron, 8 minus valence electron, तो यहाँ पर कितना आएगा 1, इसका मतलब बी जो है वो क्या बनाएगा बी माइनस, और ए क्या बनाएगा ए प्लस टू, ठीक है ना। तो कंपाउंड का फॉर्मूला कैसा बनेगा student, A plus two B minus, मतलब कंपाउंड का फॉर्मूला बनेगा अपने पास ए बी टू। तो आंसर कौन सा अपना करेक्ट जाएगा, थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन आगे बढ़ते हैं, question number 4। The chemistry of lithium is very uh, similar to that of magnesium even though they are placed in different group. Its reason is that. देखो स्टूडेंट सेकंड पीरियड के जो एलिमेंट होते हैं, ठीक है ना, खासकर अपन सेकंड पीरियड के अंदर, सेकंड पीरियड के अंदर खास रूप में बात करें लिथियम, बेरिलियम और बोरोन। यहाँ पर अपने पास एलिमेंट आएगा मैग्नीशियम, यहाँ पर आएगा एल्यूमिनियम और आगे आएगा सिलिकॉन, ठीक है। ये एलिमेंट जो है वो डायगोनल रिलेशनशिप शो करते हैं। इसका कारण ये है कि यहाँ पर इनका आयोनिक पोटेंशियल क्या होता है, सेम। आयोनिक पोटेंशियल क्या होता है स्टूडेंट्स, सेम। और आयोनिक पोटेंशियल सेम होने का मतलब हो गया स्टूडेंट इनका चार्ज अपॉन साइज का जो रेशियो है वो ऑलमोस्ट सिमिलर होता है, जिसके कारण लिथियम मैग्नीशियम के साथ में, बेरिलियम एल्यूमिनियम के साथ में और बोरोन सिलिकॉन के साथ में डायगोनली रिलेशनशिप करते हैं, प्रॉपर्टीज में सिमिलरिटी रखते हैं। इस कारण से आप ये कह सकते हो आंसर अपना कौन सा जाएगा, the ratio of their charge to size is nearly the same. तो आंसर कौन सा होगा स्टूडेंट्स, 4, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन 15 की ओर आगे बढ़ते हैं students. Question number 15, which inert gas have same configuration outer shell and penultimate shell. तो स्टूडेंट अपने पास जितने भी इनर्ट गैसेज हैं, ठीक है, चाहे अपन बात करें helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, किसी की भी आप बात कर लो, इसका कॉन्फ़िगरेशन अपन जानते हैं वन एस टू है, इसका one S two, two S two, two P six, three S two, है ना, यहाँ पर टू एस टू ये हो गया। अगर अपन इस आर्गन की बात करें तो student one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, ठीक है ना, इस टाइप से अपने को करना है। तो देखो स्टूडेंट ये अपने पास एन सेल है जिसमें 8 इलेक्ट्रॉन है, ये अपने पास एन माइनस वन सेल है जिसको अपन पेनल्टीमेट सेल बोलते हैं। तो आउटरमोस्ट सेल और पेनल्टीमेट सेल दोनों में 8-8 इलेक्ट्रॉन है, तो अपना आंसर तो अपने को यही मिल गया। लेकिन अपन एक बार क्रिप्टॉन को भी चेक करते हैं स्टूडेंट्स। क्रिप्टॉन के बारे में अगर अपन बात करें तो यहाँ पर four S two, four P six outermost configuration होगा, तो अंदर का कॉन्फ़िगरेशन आप जानते हो three S two, three P six और थ्री डी टेन जो है वो कॉन्फ़िगरेशन होगा पेनल्टीमेट सेल का। तो आप कह सकते हो क्रिप्टॉन के अंदर यहाँ पर आउटरमोस्ट और पेनल्टीमेट सेल का कॉन्फ़िगरेशन सेम नहीं होगा। तो आंसर तो अपने को मिल चुका है स्टूडेंट। यहाँ पर देखो आर्गन में आउटरमोस्ट सेल और पेनल्टीमेट सेल में बराबर इलेक्ट्रॉन है, तो आंसर कौन सा जाएगा अपना थर्ड।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन आगे बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 16 में अपने को पूछा है, if an orbital can have maximum 4 electrons then how many elements can be present in eighth period. तो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन के अंदर अपन एक चीज जानते हैं कि अगर कोई पीरियड एनएस से स्टार्ट होता है और एनपी पर कंप्लीट होता है तो बीच में इंटरमीडिएट सबसेल कौन-कौन से होंगे, तो वो होंगे अपने पास N minus one D, N minus two F, N minus three G, ठीक है ना। इस टाइप से अपन आगे बढ़ेंगे, ठीक है ना। एन का मान घटाते जाएँगे और एल का मान बढ़ाते जाएँगे। लेकिन स्टूडेंट ये जो सीरीज चलेगी इन सब की एनर्जी एन एस से तो क्या होगी, ज्यादा, ठीक है ना। और ये एनर्जी इस टाइप से इनकी घटती जाएगी, एन प्लस एल रूल से आप देख सकते हो। अब अपने को एट्थ पीरियड के बारे में बात किए तो स्टूडेंट एट एस और एट पी इन, इनके बीच में अपने पास कौन कौन से सबसेल होंगे, तो एक तो स्टूडेंट सेवन डी होगा, एक अपने पास सिक्स एफ होगा और एक अपने पास फाइव जी होगा। आगे वैल्यू पॉसिबल होगी नहीं। तो स्टूडेंट अपन जानते हैं एस के अंदर एक ऑर्बिटल होता है, पी के अंदर अपने पास तीन ऑर्बिटल होते हैं और डी में पाँच ऑर्बिटल होंगे और यहाँ पर सात ऑर्बिटल होंगे और यहाँ पर अपने पास कितने ऑर्बिटल होंगे, नौ, ठीक है ना। एल की वैल्यू अगर आपको पता है तो ट्वेल्व प्लस वन से अपन नंबर ऑफ ऑर्बिटल अपन कैलकुलेट कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स अपने पास टोटल नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स कितने हो गए अपने पास, ये टेन सेवन था ना, सेवनटीन और ये ट्वेंटी फाइव हो गए स्टूडेंट। वैसे तो एक ऑर्बिटल में मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं, लेकिन अब क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि एक ऑर्बिटल में कितने हैं, चार इलेक्ट्रॉन अगर हो तो कितने ले, तो 25 ऑर्बिटल के अंदर अपने पास हर ऑर्बिटल में अगर चार इलेक्ट्रॉन आते हैं तो नंबर ऑफ एलिमेंट्स जो है अपने पास कितने आ जाएँगे इस पीरियड के अंदर, हंड्रेड। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन आगे बढ़ते हैं student, question number 17। As per IUPAC rule the atomic number for the element unbiunium, ठीक है। तो अनबाई अनियम का मतलब, अन का मतलब स्टूडेंट हो गया वन, है ना, अन बाई, बाई का मतलब हो गया स्टूडेंट अपने पास टू, और फिर अपने पास अन आ रहा है, थोड़ा स्पेस यहाँ पर अपने को मिल रहा है लेकिन स्पेस होता नहीं है, तो यहाँ पर वन, और आई यू एम जो लिखा हुआ है स्टूडेंट ये तो अपने पास सफिक्स है, तो एटॉमिक नंबर ये कितने के लिए होगा, वन टू वन के लिए। आंसर कौन सा होगा स्टूडेंट्स, सेकंड। अब अपन आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 18 पर। तो स्टूडेंट ये क्वेश्चन जो है ना ये फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन हो गया। The electronegativity of X be, uh, 3.2 and that of Y be 2.2, the percentage ionic character of XY. तो स्टूडेंट्स इसके लिए एक फॉर्मूला है जो आपको ध्यान रखना चाहिए। परसेंटेज आयोनिक कैरेक्टर अगर आपको निकालना है ठीक है ना स्टूडेंट्स। तो इसके लिए एक फॉर्मूला होता है 16 into delta E N plus 3.5 into delta E N का स्क्वायर। तो कैलकुलेशन इसमें बेसिकली कुछ थी नहीं, क्योंकि अपने पास डेल्टा ई एन कितना आ रहा है स्टूडेंट, डेल्टा ई एन अपने पास आ रहा है 3.2 माइनस 2.2, तो यहाँ पर कितना आ रहा है, 1 आ रहा है। इसका मतलब स्टूडेंट अपने को आंसर कैलकुलेट अगर करना है तो 16 प्लस 3.5 को अपने को ऐड कर देना है, ठीक है ना। तो कितना हो जाएगा 19.5। आंसर कौन सा होगा स्टूडेंट्स, फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है CO2 can not be obtained by heating. तो स्टूडेंट थर्मल डिकम्पोजिशन आपने एस ब्लॉक के अंदर पढ़ा होगा, उसके अंदर अपन जानते हैं कि फर्स्ट एम ए, ठीक है, अगर अपन बात करें कि फर्स्ट एम ए अपन जानते हैं स्टूडेंट लिथियम के, है ना, लिथियम का कार्बोनेट तो डिकम्पोज आता है, लेकिन लिथियम के अलावा CO2 can not be obtained by, अपन अगर फर्स्ट ए की बात करें तो लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, रुबिडियम और सीजियम, इस ग्रुप पे लिथियम को आप छोड़ दो, इनके कार्बोनेट का डिकम्पोजिशन नहीं होता है, ठीक है ना। तो आप जानते हो Na2CO3 जो है वो डिकम्पोज नहीं होगा और CO2 एक प्रकार से नहीं देगा, तो आंसर कौन सा होगा, फर्स्ट। ऐसा क्वेश्चन अगर आपका गलत होता है तो आपको थर्मल डिकम्पोजिशन एक बार वापस से रीड करना चाहिए, ठीक है ना। तो आंसर कौन सा हो गया इसके अंदर अपने पास, first. Question number 20, which of the following is best CO2 absorber as well as source of O2 in submarines? Student जब आपने एस ब्लॉक चैप्टर पढ़ा है तो वहां पर आपने देखा है कि जब एक्सेस के अंदर अपन मेटल्स की रिएक्शन करवाते हैं तो अपने पास पेरोक्साइड और सुपरऑक्साइड बनते हैं। अब पेरोक्साइड और सुपरऑक्साइड के बारे में काफी चीजें इंपॉर्टेंट है एज ए, है ना, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी। अब अपने पास एक वहां पर एक इंपॉर्टेंट बात आती है कि पेरोक्साइड और सुपरऑक्साइड, ठीक है, पेरोक्साइड और सुपरऑक्साइड जो है, पेरोक्साइड और सुपरऑक्साइड दोनों ही एक प्रकार से CO और CO2 को एब्जॉर्ब करने के लिए काम में लिए जाते हैं, ठीक है ना। और ये O2 produce करने की बात जब आती है, ठीक है ना, दोनों एक प्रकार से CO और CO2 एब्जॉर्ब करने का काम करते हैं, ठीक है ना, एब्जॉर्ब करते हैं। तो जहां कहीं पर भी ऑक्सीजन CO CO2 की एक प्रकार से कंसंट्रेशन ज्यादा होती है तो वहां पर पेरोक्साइड सुपरऑक्साइड जो है वो एज ए एब्जॉर्बर काम में लिए जा, जा, जाते हैं। लेकिन स्टूडेंट यहाँ पर अपने को बोला है कि O2 एक प्रकार से रिलीज भी करे, ठीक है ना, सोर्स का काम भी करे, तो कितनी अच्छी बात हो जाएगी अगर ये CO CO2 को एब्जॉर्ब भी करते हैं और O2 प्रोड्यूस भी करते हैं। तो स्टूडेंट ये दोनों एक प्रकार से ये काम अच्छा करते हैं, लेकिन इनमें Best कौन है, सुपरऑक्साइड, ठीक है ना, सुपरऑक्साइड Best है। जैसे फॉर एग्जाम्पल KO2 की अगर अपन बात करें, तो KO2 अब क्वेश्चन में CO2 के बारे में है तो अपन CO2 के टर्म्स में बात करते हैं। तो यहाँ पे स्टूडेंट बनेगा K2CO3, ठीक है ना। तो अपन यहाँ पर दो मॉलिक्यूल ले लेते हैं। तो ज्यादा एक्सटेंट में ऑक्सीजन कौन देगा, यहाँ पर देखो अपने पास टोटल चार ऑक्सीजन है, तो अपन कह सकते हैं कि यहाँ पर ऑक्सीजन तो लिबरेट होगी, ठीक है ना। अब यहाँ पर अगर अपन K2O2 की बात करें, ठीक है ना, तो आप ये कह सकते हो कि K2O2 जो है वो भी एक प्रकार से CO CO2 का एब्जॉर्ब करता है, लेकिन O2 को एब्जॉर्ब करने के लिए Best कौन है अपने पास, KO2, ठीक है ना। सुपर ऑक्साइड अपने लिए ज्यादा ठीक रहता है। तो आंसर कौन सा होगा इसके अंदर, फर्स्ट, ठीक है। आगे अपन बढ़ते हैं question number next, question number 21। 21 में student which property of alkaline earth metal increase as atomic number increase. Alkali earth metal के बारे में अपने से अगर बात कर रहा है तो एल्केली अर्थ मेटल कौन सी होती है स्टूडेंट, ग्रुप नंबर सेकंड या फिर सेकंड ए, ठीक है ना। इसमें कौन कौन है, बेरिलियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम, स्ट्रोंशियम और बेरियम, ठीक है। तो अपन जानते हैं स्टूडेंट इंक्रीज होने के बारे में बात कर रहा है, द प्रॉपर्टी अगर इंक्रीजेज, ठीक है ना। तो नीचे जाने पर अपन जानते हैं आयोनिक पोटेंशियल तो डिक्रीज होता है, आईपी जो होता है वो साइज के क्या होता है स्टूडेंट्स, इनवर्सली प्रोपोर्शनल। तो आप ये कहते हो साइज बढ़ रही है तो आईपी घटेगा, अपने को बढ़ने वाली चीज देखनी है। सॉल्युबिलिटी ऑफ हाइड्रोक्साइड स्टूडेंट, वैसे जनरली, जनरली जो है ना, जनरली सॉल्युबिलिटी जो है वो जनरली सेकंड ए के अंदर इंक्रीज होती है, डिक्रीज होती है, डिक्रीज होती है, बट इंक्रीज फॉर, कुछ आपको एक्सेप्शन भी ध्यान रखने हैं, but increase for, increase for F minus O minus two, O H minus, C two O four minus two, ये कुछ सोल्ट ऐसे हैं जिनकी एक प्रकार से सॉल्युबिलिटी इंक्रीज होती है, बाकी जनरली क्या होती है, डिक्रीज। तो अपने को तो हाइड्रोक्साइड की बात कर रहा है, तो हाइड्रोक्साइड की तो स्टूडेंट्स इंक्रीज होगी, ठीक है ना। तो अपना आंसर तो अपने को मिल गया है, लेकिन फिर भी अपन देख लेते हैं। सल्फेट जनरली अपन बात करेंगे, जनरली डिक्रीज होती है तो ये आंसर अपना नहीं होगा। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी स्टूडेंट्स नीचे जाने पर जो है वो डिक्रीज होती है, अपने को इंक्रीज होने के बारे में पूछा है तो आंसर कौन सा होगा, सेकंड। क्वेश्चन नंबर 22, ये student question due to which impurity the normal salt become moisture absorber. तो स्टूडेंट कैल्शियम क्लोराइड और मैग्नीशियम क्लोराइड के कारण ऐसा होता है, ठीक है ना। ये एक प्रकार से स्मॉल साइज के होने के कारण ये एक प्रकार से मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करने का काम करते हैं। तो अगर नॉर्मल सॉल्ट के अंदर भी अगर ये सॉल्ट की इम्प्योरिटी होती है जिसके कारण वो मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करता है। बहुत ही एक फेमस क्वेश्चन है, बार बार ये पूछा भी जाता है जब भी एस, एस ब्लॉक डिस्कस होता है, तो ये चीजें इंपॉर्टेंट होती है। तो आंसर कौन सा होगा यहाँ पर, सेकंड। क्वेश्चन नंबर 23 की बात करें, water gas is a mixture of, तो ये भी क्वेश्चन आपको ध्यान रखना है, CO प्लस एस टू को अपन क्या बोलते हैं, वाटर गैस। आंसर कौन सा होगा, 4। क्वेश्चन नंबर 24 की अपन बात करें स्टूडेंट, तो डेंसिटी का अपने पास क्वेश्चन है। इसके अंदर अपन जानते हैं कि सेकंड ग्रुप जो है, ये अपन जानते हैं बेरिलियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम, स्ट्रोंशियम और बेरियम। वैसे अपन जानते हैं कि ग्रुप के अंदर जनरली एक आपको ऑर्डर की बात करनी है डेंसिटी। वैसे तो डेंसिटी जो है वो मास अपॉन वॉल्यूम, तो आप जानते हो नीचे जाने पर मास बढ़ेगा जिसके कारण डेंसिटी बढ़नी चाहिए, और नीचे जाने पर वॉल्यूम भी एक प्रकार से बढ़ता है तो डेंसिटी घटनी चाहिए। तो बेसिकली दोनों अपोजिंग फैक्टर, एक सपोर्ट कर रहा है एक अपोज कर रहा है। अब कौन सा फैक्टर डोमिनेट करेगा, तो मास जो है वो ज़्यादा इंक्रीज होता है, आप ये कह सकते हो ग्रुप के अंदर टॉप टू बॉटम जाने पर। लेकिन यहाँ पर गड़बड़ भी होती है, ठीक है ना। बेरिलियम जो है नीचे जाने पर वैसे डेंसिटी बढ़नी चाहिए, बट बेरिलियम जो है वो डेंसिटी कैल्शियम से भी क्या होती है ज़्यादा, ठीक है ना। और यहाँ पर मैग्नीशियम और कैल्शियम में भी गड़बड़ होती है, मैग्नीशियम की जो है वो कैल्शियम से क्या होती है ज़्यादा, लेकिन बेरिलियम से क्या होती है कम। तो अपन ये कह सकते हैं कैल्शियम, उसके बाद में मैग्नीशियम, उसके बाद में अपने पास बेरिलियम, उसके बाद में स्ट्रोंशियम और उसके बाद में बेरियम। तो ये इस टाइप का ऑर्डर जो है वो अपने को मिल रहा है कौन से में, फोर्थ के अंदर, ठीक है। तो अपना आंसर करेक्ट कौन सा होगा, फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर 25। 25 में क्या है, solution of sodium metal in liquid ammonia, ठीक है ना, is strongly reducing due to the presence of. आप जानते हो स्टूडेंट, आपने पढ़ा होगा solubility of metals in liquid ammonia, तो वहां पर अमोनेटेड इलेक्ट्रॉन बनता है, और अमोनेटेड इलेक्ट्रॉन जैसे अपन बात करें सोडियम की, तो सोडियम अपने पास फर्स्ट ए का मेटल है, और आप जानते हो फर्स्ट ए का मेटल है, तो यहाँ पर अमोनिया के साथ में जब रिएक्शन होती है, ठीक है ना, तो स्टूडेंट्स यहाँ पर एम प्लस बनता है, लेकिन ये अमोनेटेड कैटायन बनेगा। एन एच थ्री का अक्स मॉलिक्यूल से एक प्रकार से इसका एडिशन होगा, और इलेक्ट्रॉन जो है उसके चारों तरफ अमोनिया के वाई मॉलिक्यूल से एक प्रकार से, तो ये अमोनेटेड इलेक्ट्रॉन जो बनता है ना स्टूडेंट्स, अमोनेटेड इलेक्ट्रॉन, इसी के कारण जो है वो रिड्यूसिंग नेचर का होता है। बिट्स रिडक्शन में आप पढ़ते भी हो, ठीक है ना, लिक्विड अमोनिया और सोडियम को अपन लेते हैं एज ए रिड्यूसिंग एजेंट। तो बेसिकली अपने पास आंसर कौन सा होगा इसके अंदर, सॉल्वेटेड या विलाई विलायीकृत इलेक्ट्रॉन जो है जिसके कारण ये रिड्यूसिंग नेचर का होगा। तो आंसर कौन सा होगा इसके अंदर, फोर। क्वेश्चन नंबर 26 की बात करें student, which of the following occur when two hydrogen atom bond with each other, ठीक है ना। तो अपन एक ये वाला ग्राफ अपन जानते हैं स्टूडेंट कि जब कभी भी एटम बॉन्ड बनाते हैं तो क्यों बनाते हैं बॉन्ड, अपनी पोटेंशियल एनर्जी को कम करने के लिए, स्टेबिलिटी को बढ़ाने के लिए। बेसिक सा कोच का क्वेश्चन है कि पोटेंशियल एनर्जी जो है वो कम होती है, इनके बॉन्ड बनाने से एनर्जी रिलीज होती है, एनर्जी में कमी आने से स्टेबिलिटी बढ़ती है, इसीलिए दो एटम जो है वो बॉन्ड बनाते हैं, ठीक है ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन बात करें, क्वेश्चन नंबर अपना 27। तो which of the following does not exist. तो स्टूडेंट्स आप जानते हो कि सेकंड पीरियड जो होता है उसकी मैक्सिमम कोवैलेंसी जो है, मैक्सिमम कोवैलेंसी वो अप टू फोर होती है। आप समझो कि सेकंड पीरियड के अंदर इलेक्ट्रॉन एंटर्स करता है, electron enters in two S and two P, तो मैक्सिमम ऑर्बिटल ही अपने पास चार है, तो चार से ज्यादा ऑर्बिटल बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे तो चार से ज्यादा बॉन्ड भी नहीं बनाएंगे। तो बेरिलियम आपको पता है कि ये अपने पास सेकंड पीरियड का है और ये छह वैलेंसी यहाँ पर शो नहीं कर सकता, तो ये एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो आंसर कौन सा होगा अपना, ऑप्शन कौन सा होगा, ये वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन बात करते हैं ट्वेंटी एट के बारे में। तो student in which pair compound hydrogen have same oxidation state. तो हाइड्रोजन की ई एन टू पॉइंट वन होती है स्टूडेंट्स, लेकिन आप जानते हो एस ब्लॉक की मेटल्स की अगर अपन बात करें, खासकर लिथियम, बेरिलियम, ठीक है ना, लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, रुबिडियम, पूरे ग्रुप की बात कर लो, इधर बेरिलियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम, स्ट्रोंशियम, पूरा ग्रुप की बात करो, इन सबसे ज्यादा होती है हाइड्रोजन की ई एन टू पॉइंट वन होती है। तो इन सब के साथ में हाइड्रोजन जो है वो हमेशा माइनस वन में आएगा। तो इन दोनों के अंदर ऑक्सीडेशन स्टेट हाइड्रोजन की कितनी है, दोनों में माइनस वन माइनस वन है, तो आंसर कौन सा होगा, फर्स्ट, ठीक है ना, सेम ऑक्सीडेशन स्टेट। तो आंसर इसमें अपना कौन सा बन जाएगा, फर्स्ट। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, ये अच्छा क्वेश्चन है, ये अक्सर पूछा जाता है क्योंकि एस ब्लॉक के अंदर सॉल्वे प्रोसेस जो सोडियम कार्बोनेट बनाने का है उसके बारे में जब अपन बात करते हैं तो ये क्वेश्चन आता ही आता है, ठीक है। तो देखो आप, K two C O three can not be prepared by Solvay process because, तो सबसे पहले तो आपको सॉल्वे प्रोसेस के बारे में <coughs> थोड़ा पता होना चाहिए, उसके अंदर बेसिकली होता क्या है। तो देखो अपन इसके अंदर अमोनिया लेते हैं, सी ओ टू लेते हैं और एच टू ओ लेते हैं, उससे बनता क्या है, अमोनियम बाइकार्बोनेट। अमोनियम बाइकार्बोनेट बनता है स्टूडेंट। ये सोडियम कार्बोनेट के फॉर्मेशन का मेथड है, सोडियम कार्बोनेट इससे बनाया जाता है, ठीक है। अब इसमें क्वेश्चन में पूछा है कि पोटेशियम कार्बोनेट क्यों नहीं बना सकते। तो पहले तो सोडियम कार्बोनेट बनाते कैसे हैं वो समझो। तो अपन सोडियम कार्बोनेट कैसे बनाते हैं, इसमें अमोनिया, सी ओ टू और एच टू अपन लेते हैं तो अपने पास अमोनियम बाइकार्बोनेट बनता है। और ये अमोनियम बाइकार्बोनेट जो है ना, इसकी अपन ब्राइन से रिएक्शन करवाते हैं NaCl के साथ में, तो यहाँ पर अपने पास बनता है सोडियम बाइकार्बोनेट, ठीक है, NaHCO3 अपने पास बनता है और इसके अलावा अपने पास जो है वो बाई प्रोडक्ट बन जाएगा। लेकिन इंपॉर्टेंट बात क्या है कि ये जो ब्राइन सॉल्यूशन है ना, इसमें ये सोडियम बाइकार्बोनेट जो है वो है ना पार्शियल सोल्यूबल होता है, या फिर आप ये मान के चलो वेरी लेस सोल्यूबल, या इसका पीपीटी अपने को मिल जाता है।
लेकिन अगर आप Na2CO3 की जगह पर अगर आप K2CO3 बनाना चाहते हो, ठीक है, तो आपको फिर NaCl की जगह पर क्या लेना पड़ेगा, आपको KCl लेना पड़ेगा। और KCl लेने पर आपके पास पोटेशियम बाइकार्बोनेट बनेगा, और पोटेशियम बाइकार्बोनेट जो है वो ब्राइन के अंदर क्या होता है, सोल्यूबल होता है, और सोल्यूबल होने के कारण उसको अपन सेपरेट नहीं कर पाएंगे, और सेपरेट नहीं कर पाएंगे तो आगे अपन K2CO3 नहीं बना पाएंगे। तो बात यह है कि आप अगर K2CO3 बनाना चाहते हो तो आप यहाँ पर NaCl की जगह पर KCl काम में लोगे, ठीक है ना। और अमोनियम अमोनियम बाइकार्बोनेट की रिएक्शन जब आप KCl से करवाकर आप पोटेशियम बाइकार्बोनेट बनाने की सोचते हो तो वो पोटेशियम बाइकार्बोनेट जो है वो एक प्रकार से इसके साथ में क्या होगा, सोल्यूबल होगा, तो अलग करना मुश्किल होगा, इसलिए आप कह सकते हो पोटेशियम कार्बोनेट जो है वो अपन नहीं बना सकते, ठीक है। तो आंसर इसके अंदर कौन सा होगा स्टूडेंट, सेकंड। क्वेश्चन नंबर थर्टी की बात करते हैं, ड्यूटेरियम एटम। तो अपन जानते हैं स्टूडेंट ड्यूटेरियम जो है वो हाइड्रोजन का एक आइसोटोप है, और आप जानते हो आइसोटोप पे नंबर ऑफ प्रोटॉन सेम होता है, और प्रोटॉन सेम होता है तो इलेक्ट्रॉन भी क्या होता है, सेम, ठीक है ना। बाकी आइसोटोप में मास चेंज होता है, ठीक है ना। तो आप ये कह सकते हो कि अपने पास ये ड्यूटेरियम जो है, हाइड्रोजन, ड्यूटेरियम और ट्राइटियम, ये अपने पास आइसोटोप है। ये अपने पास one H one, one H two या वन एच थ्री के रूप में अपन लिख सकते हैं। इन सब के अंदर प्रोटॉन सेम है, सबके अंदर प्रोटॉन सेम है और इलेक्ट्रॉन भी क्या होगा, सेम। लेकिन न्यूट्रॉन जो है, न्यूट्रॉन जो है वो स्टूडेंट यहाँ पर जीरो होगा, यहाँ पर एक होगा और यहाँ पर कितना होगा, दो, ठीक है। तो आप ये कह सकते हो कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पर डिपेंड करेगा और वो इन सब का क्या होगा, वन एस वन होगा। तो अपने को सीधा सीधा आंसर मिल रहा है कि हाइड्रोजन परमाणु के समान ही एक प्रकार से इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा। आंसर कौन सा होगा, second. Question number thirty one, a dilute solution of H2 labeled as 20 volume, its percentage strength. तो स्टूडेंट जब भी अपन एस ब्लॉक पढ़ते हैं तो हाइड्रोजन पेरोक्साइड अपना एक इंपॉर्टेंट कंपाउंड रहता है, और हाइड्रोजन पेरोक्साइड जो है वो अपन उनकी कंसंट्रेशन को जनरली मोलरिटी नॉर्मेलिटी अपन उनमें अपन नहीं बताते हैं, उसका एक कारण है। कारण क्या है स्टूडेंट कि जब कभी भी आप कोई सॉल्यूशन लेते हो, ठीक है ना, उस सॉल्यूशन के अंदर आपने अगर कोई सॉल्यूट मिला दिया, ठीक है, अगर आपने कोई सॉल्यूट मिला दिया तो उसका कोई मोल आपने अगर उसमें मिलाया है, कोई वॉल्यूम आपने अगर लेकर, तो बेसिकली अपन कहते हैं कि ठीक है एक लीटर अगर अपने पास सॉल्यूशन है तो उसके अंदर कितना मोल प्रेजेंट है तो आप मोलरिटी वगैरह बता सकते हो, और थोड़े टाइम बाद में भी आप चेक करोगे तो वो मोल सॉल्यूट का पड़ा रहेगा। लेकिन एच टू ओ टू जो है वो काफ़ी अनस्टेबल कंपाउंड है, इवन ये एच टू सी ओ थ्री से भी वीक एसिड है, ठीक है ना, ये काफ़ी वीक एसिड है। और आप जानते हो एच टू ओ टू टूटता है तो क्या देता है स्टूडेंट, एच टू ओ और ऑक्सीजन। तो बेसिकली आपने अगर इसमें कोई मोल आप एच टू ओ टू का अगर आप मिलाओगे तो एच टू ओ टू का मिलाने पर क्या होगा स्टूडेंट, एग्जैक्टली वो कंपाउंड टूटेगा अपने को और ऑक्सीजन लिबरेट करेगा, ठीक है ना। तो जितना ज़्यादा अमाउंट मिलाओगे जितनी उतनी ही ज़्यादा एक प्रकार से ऑक्सीजन मिलेगी। तो ऑक्सीजन ज़्यादा मिलने का मतलब है कि उसमें एच टू ओ टू को अपने ज़्यादा अमाउंट मिला रखा है। तो कंसंट्रेशन को अपन ऑक्सीजन कितना मिल रहा है एक लीटर सॉल्यूशन के द्वारा उसके रूप में अपन बताते हैं, तो ट्वेंटी वॉल्यूम। तो ये चीज़ें जो है वो आप डिटेल में अपने नोट्स से पढ़ें। लेकिन इंपॉर्टेंट बात क्या है कि अपने पास इसको वॉल्यूम स्ट्रेंथ बोला जाता है। तो वॉल्यूम स्ट्रेंथ जो है उसका मोलैरिटी के साथ में तो देखो स्टूडेंट ये रिलेशन है, वॉल्यूम स्ट्रेंथ का नॉर्मेलिटी के साथ में अपने पास ये रिलेशन है, ठीक है। अब अपने को पूछा क्या है इसमें, परसेंटेज स्ट्रेंथ। तो परसेंटेज स्ट्रेंथ के साथ में स्टूडेंट अपने पास ये होता है, ठीक है ना, परसेंटेज स्ट्रेंथ के साथ में ये रिलेशन होता है। ये तीन फॉर्मूले आपको याद रखने चाहिए। तो अपने को पूछा है परसेंटेज स्ट्रेंथ, तो परसेंटेज स्ट्रेंथ अपन कैसे कैलकुलेट करेंगे, ये इस टाइप से अपन कर सकते हैं, है ना। और वॉल्यूम स्ट्रेंथ आपको कितना दिया है, ट्वेंटी, तो ये अपने पास three forty by fifty six आ गया। तो ये स्टूडेंट अपन अगर कैलकुलेट करते हैं तो अपने पास कितना आ जाएगा, ये ये वाला आंसर आएगा अपने पास, ठीक है ना। आप इसको और कैलकुलेट कर ले, आंसर कौन सा होगा, सेकंड। तो बेसिकली ये तीन फॉर्मूले आपके काफी इंपॉर्टेंट रहेंगे जब आप हाइड्रोजन पेरोक्साइड को पढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन अपन बात करते हैं question number thirty two, what is false about ice. तो स्टूडेंट अपने को इसमें पूछा है आइस के बारे में, तो आप आइस के बारे में कुछ बातें जानते हो कि इसकी केज लाइक स्ट्रक्चर होती है, इसकी डेंसिटी वाटर से क्या होती है, कम होती है, और हाइड्रोजन बॉन्ड की स्ट्रक्चर जो है वो स्ट्रक्चर में आपको हाइड्रोजन बॉन्ड भी आपको मिलेगा। तो इसमें पूछा है अपने को फॉल्स स्टेटमेंट, तो ये केज लाइक स्ट्रक्चर बिल्कुल इसकी करेक्ट बात है। <coughs> It has less density than water, तो ये बात भी करेक्ट है, ठीक है ना। वाटर की डेंसिटी से आइस की जो डेंसिटी है वो कम होती है। अब ये जो दो पॉइंट है उसके बारे में अपन सोचते हैं, है ना, दोनों ही अच्छे पॉइंट है। देखो अगर अपन वाटर की बात करें स्टूडेंट, तो ये अपने पास स्ट्रक्चर हो गई, और आप जानते हो कि इस पर चार्ज होगा नेगेटिव, तो यहाँ पर जो दूसरा वाटर मॉलिक्यूल है, दूसरा वाटर मॉलिक्यूल जो है यहाँ पर क्या होगा, हाइड्रोजन बॉन्ड होगा। तो आपको क्वेश्चन में ये बोला है कि each oxygen atom is surrounded by four hydrogen atom. तो surrounded by four hydrogen atom, ये बात तो ठीक है। ऑक्सीजन जो कितने हाइड्रोजन एटम से सराउंडेड है, चार, ये स्टेटमेंट भी अपना क्या है, सही है। अब अपन फोर्थ ऑप्शन देखते हैं, each oxygen atom has four hydrogen bond around it. तो सबसे पहले तो स्टूडेंट ये आपको पता होना चाहिए कि हाइड्रोजन बॉन्ड होता क्या है। हाइड्रोजन बॉन्ड ये होता है कि अगर कोई एलिमेंट जो है वो हाइड्रोजन हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट से अगर जुड़ा हो तो डेल्टा ई एन के कारण इस पर हाई पॉजिटिव चार्ज आता है, हाई पॉजिटिव चार्ज, ठीक है।
जनरली अपन कहते ही हैं कि अगर hydrogen highly electronegative element like nitrogen से जुड़ा हो, ऑक्सीजन से जुड़ा हो, फ्लोरीन से जुड़ा हो, सी एफ थ्री से जुड़ा हो, सी सी एल थ्री से जुड़ा हो, ठीक है ना, इस टाइप से अपन बोलते हैं। तो यहाँ पर ये जो पॉजिटिव चार्ज आ गया, इसके कारण ये कोई नेगेटिव एलिमेंट के साथ में जो इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन जो रखता है, इसको हाइड्रोजन बॉन्ड बोला जाता है, ठीक है ना। हाइड्रोजन बॉन्ड कौन सा होता है, ठीक है ना, अगर हाइड्रोजन हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट से जुड़ा हो, ठीक है ना, तो ड्यू टू डेल्टा ई एन इस पर पॉजिटिव चार्ज आएगा, और पॉजिटिव चार्ज जैसे आएगा तो ये कोई दूसरे है ना इलेक्ट्रॉन रिच जो एटम होगा उसके साथ में इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन रखता है, उसको हाइड्रोजन बॉन्ड बोलते हैं। तो स्टूडेंट इस स्टेटमेंट को अपन चेक करते हैं। तो ऑक्सीजन जो है, है ना, ऑक्सीजन का ये जो इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन है ये हाइड्रोजन बॉन्ड है, तो दो हाइड्रोजन बॉन्ड तो ये हो गए। ये जो हाइड्रोजन दो जुड़े हुए हैं, क्या हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़े हुए हैं क्या? इसको हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं है, ये तो सिंपल कोवलेंट बॉन्ड है, ठीक है ना, ये हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं है। तो यहाँ पर ये जो चार हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़ा हुआ बता रहा है, ये स्टेटमेंट क्या हो गया, गलत। ऑक्सीजन जो है वो केवल दो हाइड्रोजन बॉन्ड से ही जुड़ा हुआ होता है। दो हाइड्रोजन बॉन्ड जो है वो ऑक्सीजन से आप ये कह सकते हो कि रिलेटेड है। यहाँ पर ये जो हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं इसको हाइड्रोजन बॉन्ड अपन नहीं कहेंगे, ठीक है ना। तो आंसर यहाँ पर कौन सा होगा अपना, रॉन्ग स्टेटमेंट पूछा है तो अपना आंसर ये वाला होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करते हैं, question number 33, which of the following sulphate have highest thermal stability. तो स्टूडेंट्स अपन जानते हैं कि, अ, सल्फेट जो होता है ना वो एक लार्ज एनाइन के अंदर अपन कंसिडर करते हैं, लार्ज एनाइन। और अपन थर्मल स्टेबिलिटी जब पढ़ते हैं स्टूडेंट, अपन लिखते हैं कि large anion, large anion is stabilized by, stabilized by large cation. तो आप ये कह सकते हो सल्फेट के साथ में जो लार्ज कैटाइन जो है ना, जिस एग्जाम जिस ऑप्शन में है वही अपना सबसे ज्यादा थर्मल स्टेबिलिटी शो करेगा। तो आप जानते हो कि अपने पास लिथियम दे रखा है, सोडियम दे रखा है, पोटेशियम दे रखा है और कैल्शियम दे रखा है। इधर साइज बढ़ती है, इधर साइज घटती है, तो पोटेशियम अपना सबसे लार्ज साइज वाला हो गया, सबसे स्ट्रॉन्ग है ना, थर्मल स्टेबिलिटी सबसे ज्यादा किसकी होगी अपने पास, ऑप्शन थर्ड के अंदर। क्वेश्चन नंबर अपन फोर की बात, अ, थर्टी फोर की बात करें स्टूडेंट्स, इसमें क्या पूछा है अपने को, देखो brine solution on electrolysis will not give. तो आप जानते हो ब्राइन सॉल्यूशन अपन NaCl का अपन एक्वा सॉल्यूशन अपन लेते हैं, तो बेसिकली आप जानते हो कि यहाँ से आपको इसका अगर अपन इलेक्ट्रोलाइसिस करवाते हैं तो CO2 मिलने का तो अपने को सवाल ही नहीं है। आंसर कौन सा होगा, 4, ठीक है ना। CO2 तो एक प्रकार से ऑक्सीडेशन रिडक्शन किसी का प्रोडक्ट नहीं होगा। अपन बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 35 की, which of the following on thermal decomposition yield basic as well as acidic oxide. तो स्टूडेंट अपन अपन बात करें अगर, अ, सोडियम नाइट्रेट की, तो आप जानते हो कि सोडियम नाइट्रेट जो है, सोडियम नाइट्रेट ये तो नाइट्राइड देता है, ठीक है ना। कैल्शियम परक्लोरेट की बात करें तो ये भी KClO2 के अंदर टूटता है। कैल्शियम कार्बोनेट की अगर अपन स्पेशली बात करें तो कार्बोनेट टूटता है स्टूडेंट CaO और CO2 के अंदर। ये मेटल का ऑक्साइड जो है वो किस नेचर का होगा स्टूडेंट? बेसिक नेचर का होगा। और ये नॉन मेटल का जो ऑक्साइड है वो एसिडिक नेचर का होगा। तो अपना आंसर कौन सा होगा स्टूडेंट? थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अगर अपन बात करें, question number a metal ion with plus three charge. एक कोई मेटल है जिस पर चार्ज कैसा है स्टूडेंट्स? प्लस थ्री। अगर मेटल पर प्लस थ्री चार्ज है तो ये आगे कह रहा है has five electron in three D, तो इसका कॉन्फ़िगरेशन जो है वो कितना है? Three D. अब आपको पूछा है कि वो मेटल कौन सा है, तो मेटल है तो तीन इलेक्ट्रॉन अगर अपन इसको वापस देंगे तो एक इलेक्ट्रॉन अपने को किस में देना पड़ेगा? डी में, और दो इलेक्ट्रॉन एस में। और वापस तीन इलेक्ट्रॉन निकालने हो तो आप देख लो, दो यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकालेंगे तो प्लस थ्री का ये कॉन्फ़िगरेशन होगा। तो ये जो कॉन्फ़िगरेशन है ये किसका होगा? अपने को इनर्ट गैस यहाँ पर कौन सा लेना पड़ेगा? आर्गन, क्योंकि एलिमेंट फोर्थ पीरियड का है और फोर्थ का तो थर्ड का अपन थर्ड पीरियड का लास्ट एलिमेंट आर्गन यहाँ पर लिख सकते हैं। तो यहाँ पर 18 है ना, 18 और 2 कितना हो गया? 20, 26 एटॉमिक नंबर किसका होता है? एफ ई का। तो आंसर स्टूडेंट्स कौन सा होगा इसके अंदर? थर्ड। क्वेश्चन नंबर 37 देखो, electronic configuration of GD is written as. आप जानते हो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्फ़िगरेशन है। अगर अपन जीडी की बात करें 64, तो 64 से ठीक पहले इनर्ट गैस कौन सा आता है? जीनॉन, जो कि फिफ्थ पीरियड का लास्ट है, तो ये एलिमेंट सिक्स्थ पीरियड का होगा। और सिक्स पीरियड में इलेक्ट्रॉन एंटर करता है six S, four F, five D और सिक्स पी इन सब सेल के अंदर। तो अपन अगर इलेक्ट्रॉन भरे इसके अंदर तो दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पर भरेंगे, एक इलेक्ट्रॉन डी में भरेंगे, उसके बाद में बच के अपने पास सात इलेक्ट्रॉन, तो सात इलेक्ट्रॉन स्टूडेंट्स अपन यहाँ भरेंगे तो ये कॉन्फ़िगरेशन होगा। तो अपन ये चेक करें अगर six S two, five D one और four F seven, four F seven, five D one, six S two, तो कॉन्फ़िगरेशन कौन सा करेक्ट होगा अपना? सेकंड। नेक्स्ट अपन बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 38 में, कॉइनेज मेटल। तो कॉइनेज मेटल जो है, कॉइनेज मेटल की अगर अपन बात करें तो अपन जानते हैं कॉपर का कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, argon three D ten four S one, और इसका ग्रुप नंबर होता है कौन सा? 11, या इसको अपन बोल सकते हैं फर्स्ट बी। कैसे पता करते हैं? जब एलिमेंट डी ब्लॉक का होता है तो एन माइनस वन डी और एन एस इलेक्ट्रॉन अपन जोड़ लेते हैं, वही क्या होता है? ग्रुप नंबर। और आगे पूछा है अपने को coinage metal and halogen. Halogen अपन जानते हैं कि सेवनटीन ग्रुप के अंदर आते हैं, सिंपल सा क्वेश्चन है, तो 11 और 17 अपना आंसर हो जाएगा। अपने को इसमें ग्रुप नंबर पूछा है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 1939 की बात करें, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी ऑफ एक्स। तो electron gain enthalpy of X, सबसे पहले तो इसकी रिएक्शन लिखते हैं अपन। इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी का मतलब हो गया ये एक इलेक्ट्रॉन लेकर अपने पास क्या बना रहा है, एक्स माइनस बना रहा है। इसको अपन बोलेंगे electron gain enthalpy of X बोलेंगे, यहाँ पर जो भी एनर्जी एसोसिएटेड होगी।
और इस डायरेक्शन में अगर अपन बात करें, ठीक है ना, तो अक्स माइनस से इलेक्ट्रॉन निकल रहा है तो इसको अपन कह सकते हैं आयोनाइजेशन पोटेंशियल या IP of IP of X minus. ये काफी फेमस क्वेश्चन है पीरियोडिक टेबल का, तो आप ये कह सकते हो आईपी ऑफ अक्स माइनस अपना आंसर जाएगा। आंसर कौन सा जाएगा? सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन आगे बढ़ते हैं, 40। अगर अपन बात करें most of the man made synthetic elements occur in, ये भी आप जानते हो स्टूडेंट, फोर एफ और फाइव एफ ये अपने पास एफ ब्लॉक के एलिमेंट्स हैं। और अगर अपन बात करें, ठीक है ना, फोर एफ सीरीज की, तो ये एलिमेंट है। अब इसके अंदर आप अगर सारे एलिमेंट की बात करो तो एक प्रोमीथियम अपना मैन मेड है, बाकी सारे के सारे क्या हैं बोलो, सारे के सारे एलिमेंट जो हैं वो मिलते हैं अपने को, इनको रेयर अर्थ मेटल्स भी बोलते हैं। लेकिन अगर अपन यहाँ की बात करें, यहाँ एल आर तक बात करें तो यूरेनियम, <coughs> यूरेनियम के बाद वाले एलिमेंट्स को अपन क्या बोलते हैं, ट्रांस यूरेनिक एलिमेंट। और ये सारे के सारे एलिमेंट जो है man made radioactive synthetic artificial है, तो आप ये कह सकते हो। हालाँकि नेपच्यूनियम और प्लूटोनियम जो है इसकी डिस्कवरी अभी हुई है, है ना, पिच ब्लेंड के अंदर अपन बताते हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ एलिमेंट जो है इसके अंदर क्या है, मैन मेड एलिमेंट्स है, ठीक है ना। तो आंसर कौन सा होगा अपना, एक्टिनाइड सीरीज के अंदर आपको सबसे ज्यादा मैन मेड एलिमेंट्स मिलते हैं। Question number 41, which of the following oxide are amphoteric. तो ये बहुत सिंपल सा आपको क्वेश्चन है, और एम्फोटेरिक ऑक्साइड के बारे में आपको पता भी होना चाहिए। जैसे अपने पास बीईओ हो गया, ZnO हो गया, Al2O3 हो गया, SNO हो गया, SnO2 हो गया, PbO हो गया, Pb2O3 हो गया, PbO2 हो गया, As2O3 हो गया, है ना। ऐसे ये एग्जाम्पल जो है ना, ये आपको ध्यान रखने चाहिए। ये काफी सारे, तो आंसर इसमें कौन सा जाएगा, ऑल, ठीक है। नेक्स्ट अपन बात करें कि question number 42, the cation containing maximum number of unpaired electron. Unpaired electron की बात करें तो कोबाल्ट का कॉन्फ़िगरेशन आप जानते हो, वैसे argon three D seven four S two होता है, लेकिन दो इलेक्ट्रॉन अपन निकाल चुके हैं तो यहाँ पर आर्गन थ्री डी सेवन होगा, और इसमें अनपेड इलेक्ट्रॉन कितने हैं, 3। निकल प्लस टू की अगर अपन बात करें स्टूडेंट्स, तो निकल का वैसे configuration argon three D eight four S two होता है, तो आप यहाँ पर थ्री डी एट लिखेंगे, और अनपेड इलेक्ट्रॉन कितने हैं इसमें, 2। अगर एफ ई प्लस थ्री की बात करें स्टूडेंट्स, तो एफ ई का कॉन्फ़िगरेशन होता है argon three D six four S two, तीन इलेक्ट्रॉन आपने निकाल लिए तो थ्री डी फाइव, तो अनपेड इलेक्ट्रॉन कितने आ गए आपके पास, 5, इससे ज्यादा तो क्या होंगे, ठीक है ना। ये एफ ई प्लस थ्री का लिखा आपने। एफ ई प्लस टू का कॉन्फ़िगरेशन अगर अपन लिखें तो argon three D six four S two में से केवल एस वाले इलेक्ट्रॉन आपने निकाले हैं, तो यहाँ पर अनपेड इलेक्ट्रॉन कितने हैं, 4, तो आंसर कौन सा होगा अपना, F E plus three. Question number 43, इस क्वेश्चन के अंदर अपने को क्या पूछा है, the correct order of second ionization energy. तो देखो स्टूडेंट्स, सेकंड आयोनाइजेशन एनर्जी की जब बात आती है, है ना, तो आपको क्या करना है, आपके पास जैसे for example neon, fluorine, oxygen और नाइट्रोजन, मतलब इनसे अपन एक एक इलेक्ट्रॉन निकाल चुके हैं, अगला इलेक्ट्रॉन अपन निकाल रहे हैं। तो यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन हो गया student two S two two P five, यहाँ पर इसका कॉन्फ़िगरेशन हो गया इसका two S two two P four, और इसका कॉन्फ़िगरेशन हो गया two S two two P three, और इसका कॉन्फ़िगरेशन हो गया two S two two P two. तो आप ये कह सकते हो इस साइड में अगर आप जाओगे, है ना, तो ये स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन है, इसका इससे ज़्यादा होगा, तो नाइट्रोजन जो है उससे ज़्यादा आईपी किसका होगा, फ्लोरीन का होगा, ठीक है, और फ्लोरीन से ज़्यादा किसका होगा बोलो, ऑक्सीजन का, और उसके बाद में किसका होगा, नियोन का। तो neon oxygen, neon oxygen fluorine nitrogen, इन दोनों में से तो ये अपना आंसर क्या होगा, करेक्ट। अब इनकी बात कर लेते हैं स्टूडेंट्स। अगर अपने पास, अ, फ्लोरीन, फ्लोरीन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और कार्बन है, तो अगर आप I P to की बात कर रहे हो तो अपन एक एक इलेक्ट्रॉन निकाल चुके हैं, तो यहाँ पे इसका कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा students, two S two two P four, इसका कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा two S two two P three, और यहाँ पर क्या होगा two S two two P two, और इसका कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा two S two two P one. अगर अपन इस साइड में अपन जाते हैं स्टूडेंट्स तो स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पर आता है, तो ऑक्सीजन आगे आ जाएगा, ऑक्सीजन आगे आ जाएगा फ्लोरीन से, और यहाँ पर अपन बात करें तो नाइट्रोजन और उसके बाद में कार्बन, तो कार्बन नाइट्रोजन फ्लोरीन ऑक्सीजन, तो अपना ये वाला करेक्ट होगा। तो आंसर कौन सा होगा, बी और सी। ठीक है, अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन आगे बढ़ते हैं। Question number 44, which is mismatch regarding the position of the element as given below. ठीक है, ये क्वेश्चन देखते हैं। आपको इसमें एटॉमिक नंबर 89 दे रखा है, तो स्टूडेंट्स एटॉमिक नंबर 89 दे रखा है, तो 89 का कॉन्फ़िगरेशन अगर आप लिखना चाहते हो तो आप यहाँ पर इससे ठीक पहले रेडोन अपने को इनर्ट गैस काम में लेना पड़ेगा 86 वाला, और ये सिक्स्थ का लास्ट है तो ये सेवन्थ का होगा, तो इलेक्ट्रॉन एंटर करेगा seven S, five F, six D और सेवन पी। ये अपने पास इस पीरियड के अंदर इलेक्ट्रॉन भरने के लिए सबसेल अवेलेबल है। तो आप इसमें इलेक्ट्रॉन भरो छियासी, सत्यासी, अट्ठासी, और एक इलेक्ट्रॉन किसमें जाएगा, डी में। तो नवासी एटॉमिक नंबर 89 वाला डी ब्लॉक का होगा, तो ये तो एफ ब्लॉक का दे रखा है, ये गलत हो गया, और पीरियड भी गलत दे रखा है, ये भी अपना <coughs> पीरियड भी कौन सा होगा, सेवन्थ। चलो अपन सेकंड ऑप्शन, तो पहला तो अपना ऑप्शन गलत हो गया।
एटॉमिक नंबर हंड्रेड आपको दे रखा है, ठीक है। तो एटॉमिक नंबर अगर आपको हंड्रेड दे रखा हो तो भी आपको इनर्ट गैस कौन सा लेना पड़ता है, रेडोन। और रेडोन के बाद में ये seven S, five F, six D और सेवन पी अपने पास सेवन्थ पीरियड में भरने के लिए सबसेल्स हैं। तो आप मुझे बताओ, यहाँ पर आपने इलेक्ट्रॉन भर दिए, ठीक है, अट्ठासी हो गए, एक इलेक्ट्रॉन आपने यहाँ पर भर दिया, नवासी हो गया। नवासी के बाद में अब आपके पास कितना बच गया, इलेवन इलेक्ट्रॉन बच गया। तो इलेवन इलेक्ट्रॉन अपन यहाँ भरते हैं, हालांकि वो डी वाला इलेक्ट्रॉन इधर शिफ्ट हो जाता है, ठीक है, लेकिन अल्टीमेटली ये तो समझ में आ रहा है कि एफ ब्लॉक का होगा। यहाँ पर ये डी वाला इलेक्ट्रॉन जो है वो फाइव एफ के अंदर शिफ्ट हो जाता है, ठीक है ना, ये चीज ठीक है। लेकिन अल्टीमेटली ये बात समझ में आ गई कि एफ ब्लॉक का होगा और सेवन्थ पीरियड का होगा, ये बात तो करेक्ट है। अपन एटॉमिक नंबर वन वन फाइव के बारे में बात करते हैं। चलो, अगर एटॉमिक नंबर वन वन फाइव के बारे में बात करें तो इससे पहले, ठीक पहले इनर्ट गैस अपने को रेडोन भरना पड़ेगा। सिक्स्थ का लास्ट है तो ये सेवन्थ का होगा स्टूडेंट्स, और सेवन्थ में अपने पास ऑप्शन है seven S, five F, six D और सेवन पी, ये सबसे अवेलेबल है। तो इलेक्ट्रॉन अपन इस टाइप से भरेंगे। अगर यहाँ तक आप इलेक्ट्रॉन भरोगे है ना, तो एक सौ बारह हो जाते हैं, तो अपने पास तीन इलेक्ट्रॉन यहाँ पर बचते हैं, तो ये पी ब्लॉक का एलिमेंट होगा और यहाँ पर लिखा हुआ है डी ब्लॉक, तो ये गलत हो गया। सेवन्थ पीरियड तो ठीक है बट ब्लॉक सही नहीं है, तो अपना गलत अपने को पूछा है, मिसमैच्ड, ठीक है ना। तो आपको आंसर कौन सा जाएगा, फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन आगे बढ़ते हैं students, question number forty five. In fluorine, chlorine, oxygen, sulphur the correct order of the electron affinity. तो देखो स्टूडेंट्स, फ्लोरीन, क्लोरीन, अब फ्लोरीन क्लोरीन की अगर अपन बात करें तो क्लोरीन की ज्यादा होती है, ऑक्सीजन सल्फर की अगर अपन बात करें तो सल्फर की ज्यादा होती है। और आप जानते हो लेफ्ट टू राइट जाने पर इलेक्ट्रॉन एफिनिटी बढ़ती है, ठीक है ना, तो क्लोरीन की सबसे ज्यादा होगी और एक ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है जिसमें क्लोरीन को मैक्सिमम कर रखा है, तो आंसर कौन सा होगा इसमें अपने पास, third. The effective nuclear charge for outermost electron in this element. तो आपको देखो सबसे पहले जब, जब आपको पूछा जाता है क्या इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज या जेड इफेक्टिव, तो जेड इफेक्टिव कैसे कैलकुलेट किया जाता है स्टूडेंट, सबसे पहले एटम का कॉन्फ़िगरेशन लिखा जाता है, वो भी सेल के इंक्रीजिंग ऑर्डर में, one S two, two S two, और यहाँ पर क्या लिखना पड़ेगा, टू पी फोर। तो ये तो एन सेल हो गया और ये कौन सा हो गया, एन माइनस वन। अपन जानते हैं स्टूडेंट एक इलेक्ट्रॉन को छोड़कर अपन सिग्मा कैलकुलेट करते हैं, तो यहाँ पर आपके पास पांच इलेक्ट्रॉन है और एक इलेक्ट्रॉन का पॉइंट थ्री फाइव यूनिट से सिग्मा लगेगा, और एन माइनस वन के दो इलेक्ट्रॉन है जिनका पॉइंट एट फाइव से स्टूडेंट सिग्मा लगेगा, इसको जोड़ने पर आपके पास सिग्मा का मान आएगा, ठीक है ना, सिग्मा का मान आएगा। लेकिन पूछा क्या आपको, जेड इफेक्टिव, जेड इफेक्टिव बराबर होता है जेड माइनस सिग्मा, जेड का मान आठ हो गया और सिग्मा आप यहाँ से कैलकुलेट करके रखोगे तो आपके आंसर कितना आएगा फोर पॉइंट फाइव फाइव, ठीक है ना। तो आंसर कौन सा होगा, सेकंड। तो जेड इफेक्टिव कैलकुलेट करना आपको आना चाहिए इस टाइप का question. Question number forty seven, which one of the following ion is paramagnetic. तो पैरामैग्नेटिक के बारे में अपने को बात करिए स्टूडेंट, अगर अपन एजी की बात करें तो यहाँ पर इसका कॉन्फ़िगरेशन है फोर डी टेन। अगर अपन पोटेशियम की बात करें, ठीक है ना, तो इसका कॉन्फ़िगरेशन है student three S two three P six, ठीक है ना। तो अनपेड इलेक्ट्रॉन यहाँ पर भी जीरो है, ये डायामैग्नेटिक होगा। अनपेड इलेक्ट्रॉन यहाँ पर भी जीरो है, ये भी क्या होगा, डायामैग्नेटिक होगा। F E M G plus two के बारे में अपन बात करें तो यहाँ पर two S two two P six configuration होगा, तो यहाँ पर भी अनपेड इलेक्ट्रॉन कितना, जीरो, और ये भी क्या हो गया, डायमैग्नेटिक हो गया। एफ ई प्लस टू के बारे में अपन बात करें स्टूडेंट तो यहाँ पर आर्गन थ्री डी सिक्स कॉन्फ़िगरेशन है और आप जानते हो कि इसके अंदर अनपेड इलेक्ट्रॉन आपके पास कितने आ जाएंगे, one two three four five six, unpaired electron चार आ रहा है, तो आप under root N N plus two से आप निकालोगे तो four point nine zero Bohr magneton इसका मैग्नेटिक मोमेंट का वैल्यू भी आएगा। तो आपके पास आंसर कौन सा हो गया, सेकंड। क्वेश्चन नंबर forty eight, forty eight question जो है, the I P one, I P two, I P three, I P four and I P five, आपको सक्सेसिव I P आपको दे रखे पांच, ठीक है ना, और पूछा है कि एलिमेंट कौन सा हो सकता है। तो स्टूडेंट अपन जानते हैं कि I P one, I P two, I P three, I P four, I P four है ना, I P five, successive I P लगातार इंक्रीजिंग ऑर्डर में होने चाहिए। और इनमें सडन ग्रोथ कब होती है, जब इलेक्ट्रॉन जो है वो इनर सेल से निकलता है। तो स्टूडेंट अपन अगर देखें इसमें seven point one, seven point one से फोर्टीन पॉइंट थ्री नॉर्मल ग्रोथ हो रही है, thirty four point three normal growth है, forty six point eight normal growth है, और यहाँ पर one sixty two point two ये यहाँ पर सडन ग्रोथ आपको मिल रही है। इसका मतलब ये आईपी यहाँ पर अचानक काफी ज्यादा बढ़ रहा है, इसका मतलब ये इलेक्ट्रॉन तो आउटर मोस्ट सेल में थे, ठीक है। तो चार इलेक्ट्रॉन किसके आउटर मोस्ट सेल में आपको मिलेंगे स्टूडेंट्स, ठीक है ना। तो अपन आप आंसर जाएगा सिलिकॉन, क्योंकि इसका configuration three S two three P two, इसके पास टोटल आउटर मोस्ट सेल में वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं, वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, फोर। आंसर कौन सा होगा, second. Question number forty nine, the atomic number of an element is forty three, ठीक है। तो electronic configuration element present upward on it in periodic table. तो स्टूडेंट इसमें अपन क्या करेंगे, सबसे पहले आप एक काम करो, एटॉमिक नंबर आपको 43 दिया है तो 43 का कॉन्फ़िगरेशन लिखो। तो कॉन्फ़िगरेशन लिखने के लिए 43 से ठीक पहले इनर्ट गैस कौन सा आता है, क्रिप्टॉन 36। तो जो फोर्थ का लास्ट है तो ये फिफ्थ का होगा, और फिफ्थ के अंदर इलेक्ट्रॉन एंटर करता है फाइव एस, फोर डी और फाइव पी के अंदर। तो 36 और 2 38, 38 के बाद में अपने पास इलेक्ट्रॉन बच के 5। तो इसका मतलब ये हुआ कि इसके ठीक ऊपर जो होगा, ठीक है ना, उसके लिए एन का मान अपन कम कर देंगे। तो इस 43 के ठीक ऊपर जो एलिमेंट होगा, 43 वाले का कॉन्फ़िगरेशन है फोर डी फाइव और फाइव एस टू। तो इसके ठीक ऊपर जो एलिमेंट होगा उसका कॉन्फ़िगरेशन होगा थ्री डी फाइव और फोर एस टू, मतलब मैग्नीज वाला कॉन्फ़िगरेशन होगा। तो three D five four S two configuration जो है वो केवल और केवल इसी के अंदर अपने को मिल रहा है। तो आंसर कौन सा होगा? आप जानते हैं स्टूडेंट, ग्रुप के अंदर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आउटरमोस्ट क्या रहता है, सेम रहता है। इसी चीज को बेस बनाकर मैंने 43 वाले का कॉन्फ़िगरेशन लिखा है और इसके ठीक ऊपर वाले एलिमेंट का कॉन्फ़िगरेशन वही होगा, लेकिन अपने एन का मान कम कर दिया, ठीक है। तो इसमें आंसर होएगा अपना the relative penetration power of different subshell. तो अपन जानते हैं स्टूडेंट, जो न्यूक्लियस होता है उसका अट्रैक्शन इलेक्ट्रॉन्स पर लगता है, तो कौन से इलेक्ट्रॉन पर अट्रैक्शन ज्यादा लगेगा? तो एस वाले पर अट्रैक्शन ज्यादा लगता है, क्योंकि सिमेट्रिकल शेप के स्फेरिकल ऑर्बिटल के अंदर इलेक्ट्रॉन होता है तो उस पर सबसे ज्यादा अट्रैक्शन लगता है। तो पेनिट्रेशन पावर एस का ज्यादा होगा, फिर पी डी एफ। तो आंसर कौन सा होगा इसके अंदर? फर्स्ट। क्वेश्चन नंबर अपन बात करें 51, the lanthanide contraction is responsible for the fact that. तो स्टूडेंट्स इसके अंदर अपने को लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन जो है, इसमें अपने कॉन्ट्रैक्शन वर्ड भी अपने क्यों काम में लिया है? तो देखो <clears throat> ये अपने पास थर्ड या थर्ड बी ग्रुप है, जिसमें स्केडियम, इट्रियम, लेंथेनम और एक्टिनियम एलिमेंट होते हैं। फोर्थ के बारे में अपन बात करें, fourth B titanium, zirconium, hafnium और रदरफोर्डियम, ये एलिमेंट्स हैं। तो यहाँ पर तो स्टूडेंट थर्टी है ना, 21 से 22, 39 से 40, बट यहाँ पर स्टूडेंट फाइव फिफ्टी सेवन से 72। तो यहाँ पर एलिमेंट जो है वो फोर एफ में एंटर करता है, जेड 14 यूनिट से बढ़ जाता है, और इलेक्ट्रॉन एंटर करता है एफ में जिसका सिग्मा कमजोर होता है। तो आप ये कह सकते हो यहाँ से यहाँ जेड इफेक्टिव बहुत बढ़ता है, और जेड इफेक्टिव जो है वो कौन सी चीज को अफेक्ट करेगा? जेड इफेक्टिव जो है वो साइज को इफेक्ट करेगा, ठीक है ना, आईपी को इफेक्ट करेगा, ठीक है। तो आप यहाँ पर ऑक्सीडेशन स्टेट वाला पॉइंट ठीक नहीं है अपना, और इसके कारण क्या होगा, कि ये three D, four D, five D, तो फोर डी और फाइव डी वाले जो करस्पॉन्डिंग एलिमेंट है उनकी साइज ऑलमोस्ट सेम रह जाती है। वैसे तो सेल के कारण बढ़नी चाहिए थी, लेकिन बढ़े हुए सेल का इफेक्ट जो ये जेड इफेक्टिव कैंसिल आउट कर देगा। तो यहाँ पर जर्कोनियम और इट्रियम बोला हुआ है, तो जर्कोनियम और इट्रियम तो सेम पीरियड के हैं, है ना, ये तो सेम पीरियड। और आप ये कह सकते हो कि अगर अपन लेंथेनाइड कॉन्ट्रेक्शन की बात करते हैं तो अपने को ग्रुप में बात करनी होती है, तो ग्रुप में आप ये कह सकते हो जर्कोनियम और हाफनियम ये एक प्रकार से ऑलमोस्ट सेम रेडियस रखते हैं, तो आपका आंसर कौन सा जाएगा, थर्ड। क्वेश्चन नंबर अपन बात करते हैं स्टूडेंट 52। क्वेश्चन नंबर 52 के अंदर the order of first electron affinity of oxygen sulphur selenium. तो स्टूडेंट्स इसके अंदर ऑक्सीजन सल्फर सेलेनियम की अगर अपन बात करें तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन एफिनिटी बढ़ेगी और यहाँ पर इलेक्ट्रॉन एफिनिटी घटेगी, ठीक है ना। ऑक्सीजन काफी पीछे आ जाएगा, तो यहाँ पर सल्फर सेलेनियम और उसके बाद में कौन आएगा, ऑक्सीजन। तो आंसर कौन सा होगा, थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं स्टूडेंट 53 की, the correct increasing order of basic character of the oxide. तो स्टूडेंट मेटल्स के ऑक्साइड बेसिक होते हैं, नॉन मेटल्स के ऑक्साइड एसिडिक होते हैं। अब अपन बात करें कि एस ब्लॉक की सीजियम की अगर अपन बात करें, चलो अपन ये पॉइंट भी ध्यान रख सकते हैं, basic nature of oxide and hydroxide inversely proportional to IP. सबसे कम आईपी जो है वो सीजियम का। और उसके बाद में अगर अपन बात करें स्टूडेंट तो निकल ऑक्साइड जो है ना के टू से आगे दे रखा है, ये ऑप्शन अपना गड़बड़ है। और यहाँ पर अपन सीजियम ये तो गलत हो ही गया अपना, ठीक है ना। और यहाँ पर निकल ऑक्साइड को देखो बेसिक बता रखा है के टू ओ एम जी ओ इनसे भी, तो ये भी अपना ऑप्शन गलत होगा। तो आंसर आपका करेक्ट कौन सा होगा, डी ब्लॉक के ऑक्साइड जो है वो <coughs> इनका आईपी ज्यादा होता है, तो बेसिक, बेसिक नेचर क्या होगा, कम। तो आंसर कौन सा होगा इसमें, थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर 54, among the following the paramagnetic compound. तो इसके अंदर आप जानते हो student O two minus two species है, इसमें ओ टू माइनस टू है, ठीक है ना, जो डायमैग्नेटिक है। इसमें ऑक्साइड स्पीसीज है जो डायमैग्नेटिक है, इसके अंदर ओ थ्री है, ये डायमैग्नेटिक हो गया। आपको इसमें पैरामैग्नेटिक पूछा है तो O two minus super oxide है, ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज है, और ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज हमेशा ही क्या होते हैं, पैरामैग्नेटिक। अपन बात करते हैं आगे, if, uh, we not follow, if we do not follow Aufbau principle then block of calcium. आपको पता है कि अबो प्रिंसिपल अगर अपन फॉलो नहीं करते हैं तो अपने को 20 एटॉमिक नंबर जो है वो अपन सेल के अकॉर्डिंग भरेंगे, n बराबर 1, n बराबर 2, n बराबर 3, इस टाइप से। तो यहाँ पर one S, two S, two P, ठीक है ना। इसमें इलेक्ट्रॉन भरेंगे, फिर इसमें भरेंगे अपन, फिर इसमें three S, three P, three D में पहले भरेंगे अपन, और फिर एन बराबर चार पे आएंगे। तो स्टूडेंट अगर अपन आप वो प्रिंसिपल अपन फॉलो नहीं करते हैं, सबसेल की एनर्जी का ऑर्डर फॉलो नहीं करते हैं, तो यहाँ तक अपने पास इलेक्ट्रॉन कितने आ जाएंगे बोलो, टेन, और यहाँ पे कितना हो गया ट्वेल्व, और ट्वेल्व के बाद में यहाँ पर कितना हो गया एटीन, तो ट्वेंटी इलेक्ट्रॉन अपना डी में जा रहा है, तो आप ये कह सकते हो डी ब्लॉक का वो होगा। आंसर कौन सा होगा, थर्ड। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी से, how many number of electrons are present in penultimate shell of D block element. तो ये क्वेश्चन स्टूडेंट अगर अपन बात करें, डी ब्लॉक का जनरल कॉन्फ़िगरेशन होता है एन माइनस वन डी में one two ten, N S के अंदर इलेक्ट्रॉन वन या टू, और पैलेडियम को भी कंसिडर करें तो, तो आप जानते हो स्टूडेंट आपको ये तो अपना एंथ सेल हो गया, अपने को पूछा किसके बारे में, एन माइनस वन सेल के बारे में, ठीक है। तो एन माइनस वन के अंदर आप जानते हो कि एन माइनस वन के अंदर एस और पी पहले से ऑलरेडी भर रखा है अपने, और डी में इलेक्ट्रॉन वेरी हो रहा है वन टू टेन, तो एटलीस्ट एट इलेक्ट्रॉन तो है ही, और कम से कम डी ब्लॉक का एलिमेंट है तो एक इलेक्ट्रॉन डी में कम से कम होगा, तो आठ और एक नौ, नौ से स्टार्ट होगा, और ज्यादा से ज्यादा डी में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, दस, तो नौ से लेकर अठारह इलेक्ट्रॉन जो है वो पॉसिबल है पेनल्टीमेट सेल के अंदर। आंसर कौन सा होगा, third. Question number fifty seven, if we follow all the rules of electronic configuration then how many number of elements are present in tenth period. तो स्टूडेंट्स टेंथ पीरियड के बारे में अभी अपन एक पैटर्न देखा था कि टेन एस से स्टार्ट होगा और टेन पी पर ये पीरियड कंप्लीट होगा। आप यहाँ पर नाइन डी लिखोगे, है ना, एन का मान कम करते जाएंगे और एल का मान बढ़ाते जाएंगे, बट एनर्जी जो टेन एस से तो क्या होगी, ज्यादा होगी। इस पैटर्न में अपन चले तो यहाँ पर एट एफ आएगा और यहाँ पर सेवन जी आएगा, ठीक है ना, और यहाँ पर सिक्स एच आएगा, ठीक है ना। लेकिन पॉसिबल है क्या, ऐसे देखते हैं, एन बराबर अगर आपके पास सिक्स हो तो एल बराबर होगा zero one two three four and five, तो S P D F G H possible है। तो आप ये कह सकते हो इसके अंदर अब कितने इलेक्ट्रॉन इसमें आएंगे, ठीक है। तो एस में कितने इलेक्ट्रॉन आएंगे बोलो, दो, पी में कितने इलेक्ट्रॉन, छह, यहां पर कितने इलेक्ट्रॉन, दस, यहां पर कितने इलेक्ट्रॉन, फोर्टीन, यहां पर कितने इलेक्ट्रॉन, एटीन, और यहां पर कितने इलेक्ट्रॉन, ट्वेंटी टू। तो टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स जो है वो कितने हो जाएंगे बोलो स्टूडेंट्स, आप काउंट कर लो इनको। तो यहाँ पर अपने पास कितना हो जाएगा बोलो, यहाँ तक फिफ्टी, ये अपने पास कितना हो गया ten, ten twenty thirty forty fifty sixty seventy two, seventy two अपने पास आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन अपन 58 की और अपन आगे बढ़ते हैं। Which of the following statement is correct. तो करेक्ट स्टेटमेंट पूछा है तो electron gain enthalpy of noble gas is negative. तो नोबल गैस की तो टेंडेंसी होती नहीं है इलेक्ट्रॉन गेन करने की, ऑलमोस्ट अपन जीरो बोलते हैं। तो इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी की बात भी करें तो फिर वो पॉजिटिव होगी, है ना। इलेक्ट्रॉन एफिनिटी अपन जीरो बोल सकते हैं, बट इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी का मान गए तो इस पॉजिटिव, तो ये स्टेटमेंट आपका गलत हो गया। As well as the atomic number increase in period, electron gain enthalpy generally become more negative. As well as the atomic number increase in period, जैसे जैसे अपन लेफ्ट टू राइट अपन आगे जाते हैं तो इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी का मान नेगेटिव में बढ़ता है, ये बात ठीक है भाई, तभी तो electron affinity left to right बढ़ती है और क्लोरीन की क्या होती है ज्यादा, बट इसमें इरेगुलरिटी भी काफी ज्यादा, बट इसने लिखा है जनरली, ठीक है ना, ये स्टेटमेंट ठीक है। In period effective nuclear charge decrease left to right, ये बात गलत हो गई। Addition of electron to atom is always endothermic process, तो इलेक्ट्रॉन का गेन करना हमेशा एंडोथर्मिक, क्या आप ये कहोगे जनरली एक्सोथर्मिक होता है और कभी कभार एंडोथर्मिक होता है, तो स्टेटमेंट ये गलत हो गया। आंसर कौन सा होगा, सेकंड। क्वेश्चन नंबर 59, Mg2C3 जो है इसके अंदर कौन कौन से आयन प्रेजेंट है स्टूडेंट्स? Mg, Mg2C3 की अगर अपन बात करें स्टूडेंट तो दो Mg plus two ion present है और C3 minus four. तो अगर आप हाइड्रोलाइसिस कराओगे, ठीक है ना, वाटर के साथ में रिएक्शन कराओगे तो अपने को यहाँ पर C3H4 बनेगा और ये अपने पास क्या होगा, प्रोपाइन। तो आंसर कौन सा होगा इसके अंदर? The alkali metal dissolve in ammonia to give a deep blue solution which is conducting nature. तो स्टूडेंट्स आप लिक्विड अमोनिया के अंदर मेटल की सोल्युबिलिटी के बारे में आपने पढ़ा होगा, उसके अंदर बेसिकली अनपेड अमोनेटेड इलेक्ट्रॉन बनता है, जिसके कारण आप कहते हो कि पैरामैग्नेटिक होगा, कंडक्टिंग होगा, रिड्यूसिंग नेचर का होगा, ठीक है। लेकिन इसमें आगे क्या बोल रहा है कि deep blue colour, deep blue solution which is conducting nature, इसके बारे में कुछ अपने को स्टेटमेंट अपने को दे रखा है। Which of the following not true about the solution of alkali metals in liquid ammonia. The blue colour is due to ammoniated electron, बिल्कुल करेक्ट बात है, ये इसी इलेक्ट्रॉन के कारण है। <coughs> सॉल्यूशन ऑफ पैरामैग्नेटिक इस इलेक्ट्रॉन के कारण ही पैरामैग्नेटिक है। The blue colour change to brown on the standing, तो स्टूडेंट्स ये ब्रॉन्ज में कन्वर्ट होता है, ये बात नीचे वाली ठीक है, ठीक है ना, ये स्टेटमेंट गलत है, ये रॉन्ग स्टेटमेंट है, इसलिए रॉन्ग पूछा आपको तो यही आंसर होगा, ठीक है ना, यही पूछा था अपने को, नॉट ट्रू पूछा है, तो आंसर अपना कौन सा होगा। Question number 61, metal hydride are ionic covalent और मॉलिक्यूलर इन नेचर अमंग, ये कुछ अपने को हाइड्राइड दे रखे हैं। तो स्टूडेंट्स इन हाइड्राइड्स में से अपने को पूछा क्या है, correct order of increasing ionic character. तो आयोनिक कैरेक्टर आप जानते हो स्टूडेंट्स, अपने टॉप टू बॉटम अगर अपन जाएँगे तो आयोनिक कैरेक्टर बढ़ेंगे, ठीक है, क्योंकि आप जानते हो डेल्टा ई एन जो है वो आयोनिक कैरेक्टर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। तो आंसर कौन सा होगा इसके अंदर, सेकंड, ठीक है ना, आयोनिक कैरेक्टर नीचे जाने पर बढ़ेंगे।
क्योंकि आयनिक कैरेक्टर के लिए जितना कैटायन लार्ज हो उतना ठीक रहता है। तो कैटायन वेरी हो रहा है तो लार्ज कैटायन के साथ में अपना आयोनिक कैरेक्टर ज्यादा बताएंगे। क्वेश्चन नंबर 62 की बात करते हैं, Calgon used as water softener. तो ये हार्डनेस ऑफ वाटर को कम करने के लिए कैलगन मेथड पढ़ते हैं। इसमें डायरेक्ट फॉर्मूला आपको ध्यान रखना होता है, मेटाफॉस्फेट होता है ये, है ना। तो अपने आंसर इसमें कौन सा होगा, फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करें 63, तो which of the following equation depict depicts reducing nature of H2O2। अगर H2O2 reducing nature का है तो खुद का ऑक्सीडेशन होगा, और कौन सी रिएक्शन में ऑक्सीडेशन हो रहा है, यहाँ पर माइनस वन से जीरो में ऑक्सीडेशन हो रहा है, तो ये वाली रिएक्शन जो है इसमें आप H2O2 को रिड्यूसिंग नेचर का कहोगे जो बेसिक मीडियम में होगा। तो आंसर कौन सा होगा, सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 64 के बारे में अपन बात करें, out of the following metal which will give hydrogen on reaction of NaOH। तो वैसे तो देखो स्टूडेंट्स मेटल्स जो है वो बेसिक होती है तो बेस के साथ में रिएक्शन नहीं करती है, लेकिन अगर कोई एम्फोटेरिक नेचर की कोई मेटल है, एम्फोटेरिक नेचर की कोई मेटल है तो वो आपको पता है NaOH के साथ में भी रिएक्शन कर लेगी। तो आप ये कह सकते हो Zn एम्फोटेरिक है, एल्यूमिनियम एम्फोटेरिक है, बेरिलियम एम्फोटेरिक है। तो आपको पूछा है will give hydrogen on, will give hydrogen on reaction with NaOH, तो फर्स्ट, थर्ड और फोर। मैग्नीशियम जो है वो हाइड्रोजन नहीं देगा क्योंकि ये एम्फोटेरिक मेटल नहीं है। तो आंसर अपना कौन सा होगा इसके अंदर, फर्स्ट, थर्ड और फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन बात करें 65 के बारे में, the statement that is not true for the long form of periodic table. चलो चेक करते हैं अपन। If reflect the sequence of filling the electron in the order of sub energy shell SPDF. तो बिल्कुल <coughs> पीरियोडिक टेबल के बारे में अगर अपन बात करें तो बिल्कुल अपन सबसेल के एनर्जी के ऑर्डर में ही अपन आगे बढ़ते हैं। तभी तो कैल्शियम के बाद में स्केडियम क्यों आता है, क्योंकि पोटेशियम कैल्शियम फोरेस्ट की एनर्जी अपन कम बताते हैं, उसके बाद सबसेल आता है अपना थ्री डी, तभी अपना कैल्शियम के बाद स्केडियम आता है। तो बिल्कुल सबसेल की एनर्जी के ऑर्डर में एक प्रकार से पीरियोडिक टेबल है। It help to predict the valency of the element, बिल्कुल ग्रुप नंबर ही वैलेंसी होता है, तो ये बात भी समझ में आती है। If it reflect trend in physical and chemical property of the element, ये बात भी ठीक है। पीरियोडिक टेबल जो है उसमें फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज को अपन बहुत अच्छे से अपन देख पाते हैं। Number of non metals are lower than total number of non metals metalloid, ये स्टेटमेंट स्टूडेंट गलत हो गया, क्योंकि आप जानते हो एस ब्लॉक में मेटल्स हैं, ठीक है, हाइड्रोजन हीलियम को आप छोड़ो, बाकी डी ब्लॉक में सभी एलिमेंट्स मेटल हैं, एफ ब्लॉक में सभी एलिमेंट, आप ये कह सकते हो एटी, एटी परसेंट के आसपास जो है मेटल्स हैं, तो बहुत ज्यादा होती है मेटल्स। तो इन्होंने इस स्टेटमेंट में नॉन मेटल और मेटलॉइड से कम बता रहा है, तो ये गलत हो गया स्टेटमेंट और रॉन्ग ही अपने को पूछा है, तो आंसर कौन सा होगा, फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन बात करते हैं 66 के बारे में। ये स्टूडेंट्स अपन ने ये बोरॉन फैमिली के अंदर अपने को एंथैल्पी ऑफ आईपी, आईपी के बारे में अपने को पूछा है, तो बोरॉन, एल्यूमिनियम, ये गैलियम, इंडियम और थैलियम, तो आईपी का करेक्ट ऑर्डर होता है ये वाला।
ठीक है, अब इसमें देखो सबसे ज्यादा तो होगी बोरोन की, उसके बाद में आएगा टेल्यूरियम, उसके बाद में आएगा गैलियम, ठीक है ना। तो बिल्कुल गैलियम ही दे रखा है, देखो यहाँ पर साइन जो है वो थोड़ा अलग टाइप से दे रखा है, तो गैलियम की एल्यूमिनियम से ज्यादा होगी और इंडियम से भी ज्यादा होगी, ठीक है, इन दोनों से ज्यादा है इसकी, और यही यहाँ पर समझ में आ रहा है। तो आंसर कौन सा होगा, फोर, ठीक है। और एल्यूमिनियम और इंडियम में कौन ज्यादा होगा, ठीक है, वो एल्यूमिनियम ज्यादा होगा, तो आंसर इसमें कौन सा बनेगा, फोर। नेक्स्ट अपन बात करते हैं student question number sixty seven, which of the following anion has the smallest, तो स्मॉलेस्ट एनायन अपने पास कौन सा होता है, एफ माइनस, ठीक है। अगला देखो, if N plus L rule is not followed then potassium would belong to, तो एन प्लस एल रूल को अगर आप फॉलो नहीं करते हो तो ये वही बात हुई कि आप सबसेल की एनर्जी का ऑर्डर फॉलो नहीं कर रहे हो। तो आप यहाँ पर जानते हो पोटेशियम नाइनटीन होता है इसका एटॉमिक नंबर, तो one S, two S two, two P six, three S two, three P six, और बच गए जो इलेक्ट्रॉन अपन थ्री डी में भरेंगे, क्योंकि अपन एन प्लस एल रूल को फॉलो नहीं कर रहे हैं, तो आपका इसमें जो है पोटेशियम जो डी ब्लॉक में जाएगा, ठीक है। तो आंसर कौन सा होगा, थर्ड। क्वेश्चन नंबर अपन सिक्सटी नाइन की बात करें, size of N minus three more than that of O minus two. तो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन के अंदर आप जानते हो कि एन माइनस थ्री और ओ माइनस टू दोनों के पास दस इलेक्ट्रॉन है, और दस इलेक्ट्रॉन है तो आप ये कहोगे कि जिसका जेड ज्यादा उसका जेड इफेक्टिव ज्यादा, और जेड इफेक्टिव ज्यादा उसकी साइज कम, मतलब किसी की साइज कम बता रहा है, ठीक है ना। तो आप ये कह सकते हो कि एन माइनस थ्री की साइज ज्यादा है, ठीक है, तो जिसका जेड ज्यादा उसका उसकी साइज कम होगी, है ना, जेड इफेक्टिव इसका ज्यादा होगा तो साइज इसकी कम। तो इसकी साइज ज्यादा क्यों है, क्योंकि इसका जेड इफेक्टिव कम है, या जेड बाई ई रेशियो जो है वो क्या है, कम। तो आंसर कौन सा होगा, first. Question number seventy, the most polar bond is, तो पोलैरिटी डिपेंड करती है डेल्टा ई एन पर। तो अगर आप डेल्टा ई एन निकाल सकते हो, जैसे ऑक्सीजन का ऑक्सीजन का तीन पॉइंट पाँच होता है और फ्लोरीन का चार, तो यहाँ पर डेल्टा ई एन पॉइंट फाइव आ रहा है। यहाँ पर नाइट्रोजन और क्लोरीन का ऑलमोस्ट सेम होता है, ठीक है ना, तो डेल्टा ई एन यहाँ पर बहुत ही कम आ रहा है। और नाइट्रोजन और फ्लोरीन की अगर अपन बात करें तो यहाँ पर चार है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी और यहाँ पर तीन है, तो अभी तक डेल्टा ई एन इस बॉन्ड के अंदर ज्यादा है। तो आंसर कौन सा होगा, सबसे ज्यादा पोलर बॉन्ड कौन सा होगा स्टूडेंट्स, सेवेंटी के अंदर आंसर कौन सा जाएगा बोलो, आंसर जाएगा थर्ड। सेवेंटी वन के बारे में अपन बात करते हैं स्टूडेंट्स, 71 जो क्वेश्चन है इसके अंदर अपने को क्या बोला है, property of the alkaline earth metal that increase with their atomic number. कौन सी प्रॉपर्टी जो है वो एल्केलाइन अर्थ मेटल के लिए इंक्रीज होती है उनके एटॉमिक नंबर के साथ। तो नीचे जाने पर एल्कली अर्थ मेटल के बारे में अपन बात करें तो अपन ये कह सकते हैं कि सेकेंड डे के बारे में बात कर रहे हैं, तो नीचे जाने पर एटॉमिक नंबर इंक्रीज होने का मतलब अपन ग्रुप में नीचे जा रहे हैं, तो इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी तो डिक्रीज होगी, ठीक है, सॉल्युबिलिटी ऑफ हाइड्रोक्साइड जो है वो बढ़ेगी, तो ये स्टेटमेंट अपना क्या होगा, करेक्ट। और सल्फेट की घटेगी और जनरली घटती है, और आईपी भी घटती है, तो आंसर कौन सा होगा, सेकंड। क्वेश्चन नंबर 72 की बात करें तो स्ट्रक्चर ऑफ H2O2, तो स्टूडेंट H2O2 की ओपन बुक स्ट्रक्चर होती है, नॉन प्लानर स्ट्रक्चर होती है, ठीक है, तो इसमें आंसर कौन सा जाएगा, सेकंड, ठीक है ना। Question number 73, which of the following statement about hydrogen is incorrect. तो आपने इनकरेक्ट पूछा है, तो हाइड्रोजन हैज 3 आइसोटोप, बात ठीक है, of which tritium is the most common. तो ये स्टूडेंट गलत हो गया अपना स्टेटमेंट, क्योंकि इसके अंदर सबसे ज्यादा मोस्ट अबंडेंट कौन सा होता है, वन एच वन होता है, ट्राइटियम नहीं होता। और अपने को इनकरेक्ट पूछा है तो आंसर कौन सा हो गया स्टूडेंट, फर्स्ट। और बाकी जो है वो आप देखें स्टेटमेंट तीनों एक प्रकार से क्या होंगे, करेक्ट। अपन बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में, question number 74, which of the following compound most covalent. तो स्टूडेंट्स मोस्ट कोवलेंट के बारे में अपने को पूछा है, तो कोवलेंट नेचर जो है वो डिपेंड करता है पोलराइजेशन पर, और पोलराइजेशन जो है ना स्टूडेंट्स वो डिपेंड करता है साइज ऑफ एनायन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। एनायन का साइज जितना ज्यादा होगा पोलराइजेबिलिटी उसकी उतनी ज्यादा होगी। तो आप ये कह सकते हो इन सब के अंदर <coughs> सबसे बड़ा एनायन जो है वो क्या है, आयोडीन प्रेजेंट है, तो इसमें सबसे ज्यादा कोवलेंट कैरेक्टर होंगे। तो आंसर कौन सा होगा, 4। Question number 75, the lattice energy of ionic compound depends on. तो लैटिस एनर्जी आप जानते हो स्टूडेंट किस पर डिपेंड करेगा, लैटिस एनर्जी जो डिपेंड करता है चार्ज पर और इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है साइज के, ठीक है ना। कैटायन और साइज एनायन के साइज का इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस के क्या होता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल। तो आप ये कह सकते हो charge, charge on ion and size of ion. तो लैटिस एनर्जी जो चार्ज पर भी डिपेंड करती है और साइज ऑफ आयन पर भी डिपेंड करती है। तो स्टूडेंट्स ये आपका पेपर आपका बहुत अच्छा गया होगा, और इसमें अगर कोई क्वेश्चन आपका गलत हुआ है तो आपने सॉल्यूशन से आपने देखा कि भाई अब अपन आगे दोबारा गलत नहीं करेंगे। तो आपके आने वाले टेस्ट के लिए आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं, आप बहुत अच्छा करें और आपकी जो साल भर की मेहनत है वो आपका रंग लाएगी, इसी विश्वास के साथ आप लगे रहो एग्जाम तक। Best of luck.